Let's start artificial intelligence. जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, इंटेलिजेंस जो कि आर्टिफिशियली बनाया गया। अब इंटेलिजेंस का यहाँ पे मतलब है ह्यूमन माइंड। तो हम ह्यूमन माइंड को आर्टिफिशियली बनाएंगे तो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस बन जाएगा। अब अगर हम देखें नेचुरली भी तो हमारा जो इंटेलिजेंस है वो कैसे डेवलप होता है। तो जब हम जन्म लेते हैं तो सबसे पहले हम आंखों से कुछ देख के सीखते हैं, कानों से सुन के सीखते हैं। तो ये जो सीखने का प्रोसेस चल रहा है, तो यहाँ क्या होता है, हम डायरेक्टली जो है वो आउटपुट को ले रहे हैं। इनपुट लेने की जगह हम सीधा आउटपुट लेते हैं और उसको हमारे दिमाग में प्रोग्राम बनते जाता है। हर चीज़ सीखने चालू कर देते हैं हम उस प्रोग्राम में, चीज़ों को रिकॉग्नाइज करने का प्रोग्राम बना लेते हैं अपने दिमाग में, लैंग्वेज का प्रोग्राम बना लेते हैं हमारे दिमाग में। इस तरीके से हम बहुत सारे प्रोग्राम बनाते चले जाते हैं और उससे हमारी डे टू डे लाइफ आगे बढ़ती है। तो सेम तरीके से अब अगर हम मशीनों के साथ ये काम करने लग जाए तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बन जाएगा। अब अभी तक मशीन कैसे काम करता था, हम उसको कुछ इनपुट देते थे और एक प्रोग्राम जो है वो हम ही बनाते थे। तो इनपुट भी हम देते थे, प्रोग्राम भी हम बनाते थे। तो कंप्यूटर क्या करता था, उसको प्रोसेस करके आउटपुट दे देता था। ये पहले का ट्रेडिशनल तरीका है जो कंप्यूटर्स चलते थे। अब अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो जैसे हमारा माइंड काम करता है वैसे हमें कंप्यूटर को करवाना है। तो उसके लिए अब हमारे माइंड को मैंने जैसे आपको बताया कि हमने बचपन से कैसे सीखा है चीज़ों को, तो वही चीज़ हम कंप्यूटर से भी उम्मीद करेंगे कि वो भी वैसे ही सीखे। तो हम उसको डाटा देंगे और आउटपुट देंगे, उससे वो खुद ही अपना प्रोग्राम बनाएगा और चीज़ों को सीखेगा। तो ये कैसे पॉसिबल है कि वो खुद ही प्रोग्राम भी बनाए और खुद ही सीखे भी, तो हमारा माइंड कैसे कर पाता है ऐसा? तो अगर हम देखें, जब हम बचपन में चलते हैं वापस से, तो हमने चीज़ों को रिकॉग्नाइज करना कैसे सीखा? जब हमने जन्म लिया तो सबसे पहले हमने मम्मी का चेहरा देखा, मम्मी का चेहरा देखा, डेली देखते रहे देखते रहे देखते रहे डेली बेसिस पे। तो उससे क्या हुआ, हमारे माइंड ने प्रोसेस कर लिया कि ये हमारी मम्मी है और उनके सारे फीचर्स को वो रिकॉग्नाइज करके अपने माइंड में सेव करता चला गया हमारा दिमाग कि आईज ऐसी होती है, नोज ऐसे होते हैं, लिप्स ऐसे होते हैं, फेस ऐसा होता है, हेयर ऐसे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें वो रिकॉग्नाइज करता चला गया। तो आउटपुट यहाँ पे इनपुट नहीं ले रहा है हमारा माइंड, सब कुछ आउटपुट ही ले रहा है और खुद ही उससे फिर प्रोग्राम बनाते जा रहे हैं। फिर उसने धीरे से पापा को देखा तो पापा को भी वो रिकॉग्नाइज करना चालू किया, आईज देखा, नोज देखा, लिप्स देखा, चेहरा देखा, फेस कट देखा, हेयर्स देखा, उसने पूरा सब कुछ आउटपुट लिया। फिर उन आउटपुट को फिर प्रोग्राम में डाला। ऐसे सबके प्रोग्राम में अपने ब्रदर्स के, सिस्टर्स के, सबके चेहरे के प्रोग्राम मतलब आउटपुट को वो अपने दिमाग में डालते चले गए। तो हमारा दिमाग क्या कर रहा है, वो सारे आउटपुट को ले लेके एक प्रोग्राम बना रहा है। उसने ये प्रोग्राम बनाया कि अगर आईज ऐसी होगी तो ये मम्मी होंगी, अगर आईज ऐसी होंगी तो ये पापा होंगे, अगर आईज ऐसी होंगी तो ये दीदी होंगी। तो एक एक करके उसने सारे फीचर्स को एक प्रोग्राम में कन्वर्ट करना चालू किया और फिर उसको सारे प्रोग्राम को मर्ज कर दिया उसने, माइंड ने। ये सारा कुछ माइंड कर रहा है ना, बचपन से हम सीख रहे हैं, एक साल की उम्र से ही हम बचपन पैदा होते साथ ही हमारे माइंड में ये सारे कैलकुलेशंस चालू हो गए। तो ये सारे कैलकुलेशंस चलते गए चलते गए, ये बढ़ते जा रहे हैं, ये कैलकुलेशन की जो कैपेसिटी वो बढ़ते जाती है। अब ऐसा समय आ जाता है कि वो इतना माइंड हमारा इतना ट्रेंड हो जाता है कि एक बार में देख के समझ में आ जाता है कि ये कौन है।
जैसे अगर भी हम अभी भी अगर किसी नए इंसान को देखेंगे तो हम कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे? तो हम उसके फीचर से ही तो रिकॉग्नाइज करेंगे, पर हमारा माइंड इतना ट्रेंड हो चुका है कि हमें अब इतना ट्रेंड होने के बाद हमें गौर नहीं करना पड़ता एक एक फीचर्स पे। माइंड एक बार एक विजन में देख लिया, एक चेहरा एक बार किसी का देख लिए तो ऑटोमेटिकली वो पूरा रिकॉग्नाइज कर लेता है। फीचर सारे उसको इनबिल्ट सब कॉन्शियस माइंड में आप सब कुछ वो आउटपुट कंज्यूम कर लेते हैं, फिर सबको प्रोसेस कर देते हैं और प्रोसेस करके उसमें डिक्लेयर कर देते हैं, हाँ ये बंदा हमने देखा, ये शाहरुख खान है, जैसे शाहरुख खान का चेहरा देख लिया तो अब वो हमेशा आपके माइंड में सेव रहेगा, वो प्रोसेस करता रहेगा। तो सेम तरीका है, ये मैंने एक तो ऐसा एग्जांपल लिया रियल लाइफ का जिससे कि आप ये समझ सकें कि हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हम कुल मिला के अपने माइंड की कॉपी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और यही जो नया टर्म बन गया जो कि कहलाएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अगर हम देखें कि डेफिनेशन क्या है, तो ये ऐसा एडवांस कंप्यूटर सिस्टम है जो ह्यूमन कैपेबिलिटी को सिम्युलेट करता है। तो हमारी क्या क्या कैपेबिलिटी है देखने की, सुनने की, समझने की, तो ये सारी कैपेबिलिटी को वो सिम्युलेट कर रहा है, कॉपी कर रहा है। किस तरीके से? एक pre determined set of rules के तरीके से। तो वो रूल्स जो है वो खुद ही प्रोग्राम जो है वो खुद ही बनाएगा कंप्यूटर। तो ये कहलाएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब यहाँ पे सबसे पहला टर्म निकल के आता है Machine Learning. तो सबसे पहले तो ये फिक्स कर लेते हैं, ये जो Machine Learning है ये कोई नई चीज नहीं है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ब्रॉड व्यू में बोला जाता है पूरे सिस्टम को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसके अंदर आता है Machine Learning, उसी का ही पार्ट है Machine Learning, और Machine Learning के अंदर आता है Deep learning. तो ये सारे के सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर ही आते हैं, Machine Learning भी और Deep learning भी। तो अब Machine Learning किसको बोलेंगे? तो Machine Learning क्या करता है कि एबिलिटी देता है सीखने की, एक्वायर करने की, अप्लाई करने की नॉलेज को। इनको कॉग्निटिव सिस्टम्स भी बोला जाता है। कॉग्निटिव सिस्टम्स क्या होता है? A system that can modify its behaviour on the basis of experience. तो एक्सपीरियंस के हिसाब से ये अपने आप को मॉडिफाई कर लेते हैं। तो इसके लिए हम वापस चलते हैं हमारे बचपन में। हमने जब बोलना चालू किया तो हमने रिकॉग्नाइज किया, मम्मी को जब रिकॉग्नाइज किया तो हमने उनको मम्मी बोला। अब होता यह था बचपन में हम पापा को भी देख के मम्मी बोल देते थे और भाई बहन को भी देख के मम्मी बोल रहे हैं। तो ये क्या होता था कि हमारा माइंड उतना ही प्रोसेस हुआ था उस समय, मतलब उस समय जो Machine Learning का प्रोसेस हुआ था वो उतना ही रिकॉग्नाइज करना सीखा था। अब हुआ यह कि उसको फिर बार बार सिखाया गया। पापा बोलते नहीं नहीं मम्मी मत बोलो, पापा बोलो, पापा पापा बोलो पापा। भाई बहन ने बोला कि नहीं मेरे को भैया बोलो, मेरे को दीदी बोलो, मेरे को भैया बोलो। तो ये इस तरीके से उनको बार बार इंस्ट्रक्शन दे दे के माइंड में सिखाया गया। तो यही काम कंप्यूटर को करना पड़ता है। कंप्यूटर भी इस तरीके से ही Machine Learning का यूज करता है और बार बार जो आउटपुट रहते हैं उसको उससे वो सीखता चले जाता है। तो अब यहाँ पे हमारे माइंड में क्या क्या फंक्शंस यूज हो रहे होंगे ये सारे प्रोसेस को करने के लिए, तो वो देखिए। तो यहाँ पे अगर हम Machine Learning की लैंग्वेज में देखें तो न्यूरल नेटवर्क्स बिल्ड हो रहे हैं जो कि आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होते जा रहे जा रहे हैं बहुत सारे, जिससे कि सारे के सारे एक दूसरे से जुड़ जुड़ के समझ लो वी लुकअप लगते जा रहे हैं, हर एक फंक्शन में V lookup V lookup V lookup V lookup V lookup लगाते जा रहे हैं, आईज नोज ईयर सब चीज़ रिकॉग्नाइज करने के लिए। फिर लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लिए भी हमने सारे वी लुकअप लगाते जा रहे हैं कि इनको ये बोलते हैं, इसको ये बोलते हैं, तो ये सारे पार्ट्स चल रहे हैं। फिर स्टैटिस्टिक्स का यूज़ किया जा रहा है यहाँ पे, ऑपरेशन रिसर्च का यूज़ किया जा रहा है, फिजिक्स का यूज़ किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ों को यूज़ करके हम ऐसे डाटा को पहचान जा रहे हैं और कंक्लूड कर पा रहे हैं जिसको हमने पहले से देखा ही नहीं था, हम जानते ही नहीं थे। वैसे चीज़ों को भी हम प्रोग्राम कर अपने हिसाब से रिकॉग्नाइज कर पा रहे हैं। हमें क्या देखना है वो चीज़ हमें पता चल पा रही है, क्या कंक्लूड करना है इनसे, इन डाटा से, वो हम कर पा रहे हैं। सारा कुछ माइंड में ये ऑटोमेटिक चल रहा है। सोचो कितना पावरफुल है। और अब इसी चीज़ को जब हम मशीन से कराना चालू कर देते हैं तो ये हो जाता है Machine Learning. अब एक एग्जाम्पल मैं थोड़ा सा Machine Learning वाला भी ले लेता हूँ, मैं ज़्यादा ही प्रैक्टिकल में चला गया, बचपन में ज़्यादा खो गए, चलो वापस आ जाते हैं हम। अब अगर हम देखें कि अगर मैं एक ग्राफ ड्रॉ करूं, एक्स एक्सिस में मैं वेट को रख लेता हूं, वाई एक्सिस में हाइट को रख लेता हूं, ठीक है। और एक्चुअल जो डाटा होगा, एक क्लासरूम के पूरे डाटा को पिक करता हूं मैं हाइट और वेट के हिसाब से, और सारे जो डॉट्स रहते हैं उसको पुट कर देता हूं मेरे ग्राफ में। हाइट और वेट के सारे डॉट्स मैंने पुट कर दिया। अब उसके बीच से मैंने एक लाइन खींचा, कोरिलेशन लाइन बोल सकते हैं, रिग्रेशन लाइन बोल सकते हैं। तो कोरिलेट करते हुए मैंने एक रिग्रेशन लाइन खींचा। तो ये जो लाइन मैंने खींचा है वेट और हाइट के बीचों से, बीच के जो डॉट्स है उनमें से, तो ये क्या है, एक एवरेज बताएगा। तो ये क्या है, आगे का प्रेडिक्ट करने में भी काम आएगा कि अगर वेट इतना होगा तो हाइट इतना हो सकता है, अगर हाइट इतनी होगी तो वेट इतना हो सकता है। तो ये सारे जो प्रेडिक्टेबिलिटी है, ये सारे जो स्टेटिस्टिक्स है, ये सारी चीज जो है Machine Learning कहलाती है। अब नेक्स्ट आता है Neural Network. तो Neural Network एक Machine Learning का टाइप होता है। तो इसमें क्या किया जाता है, Neural Network में सारे जो इंटरकनेक्टेड यूनिट्स रहते हैं उसको जोड़ा जाता है। जैसे न्यूरॉन्स जैसे काम करते हैं हमारे माइंड में, एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, तो वैसे यहाँ पे एक दूसरे डाटाबेस को एक दूसरे से जोड़ा जाता है। जैसे अगर हम देखें कि एक डाटाबेस बना हुआ है आंखों को रिकॉग्नाइज करने का, एक डाटाबेस बना हुआ है नोज को रिकॉग्नाइज करने का, एक डाटाबेस हमारे दिमाग में बना हुआ है लिप्स को रिकॉग्नाइज करने का। ये सारे डाटाबेस को अलग अलग से जोड़ता है और इन रॉ डाटा में से एक फाइनल कंक्लूजन निकालने की कोशिश करता है, आपस में बीच में कनेक्शन स्टैब्लिश करता है, तो वो कहलाता है Neural Network. और इस न्यूरल नेटवर्क्स के जो बहुत सारे न्यूरल नेटवर्क्स को मिला के जब हम यूज़ करते हैं, अलग अलग प्रोसेसिंग करते हैं यूनिट्स में, तो ये जो प्रोसेसिंग होती है उसको कहलाते हैं हम Deep learning. तो ये क्या करता है, Deep learning कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स पैटर्न को रिकॉग्नाइज कर लेता है डाटा में से। जैसे कि कैसी भी आंखें आ जाए, कैसे भी नोज आ जाए, तो वो सारे प्रकार की वैरायटी को वो अपने आप ही रिकॉग्नाइज कर लेगा। जैसे अगर हम देखें रियल लाइफ के हिसाब से ही मैं समझाता हूँ आप लोग को। जैसे हम देखें कि हमने हमारे सामने दो इंसान बैठे हैं और साथ में दो जानवर बैठे हैं, तो हमारा माइंड तो आईज सबकी आईज में देख रहा है, सबकी आईजों को नोट किया उसने, हमारे माइंड में नोट होते जा रहे हैं, इसकी आईज ऐसी है, इसकी आईज ऐसी है, इसकी आईज ऐसी है, इसकी आईज, तो आईज तो उसने सब में की रिकॉग्नाइज कर लिया, पर अब ये किसकी आईज है ये कैसे रिकॉग्नाइज होगा? तो वो क्या है कि दूसरे फीचर से डिपेंड करेगा। तो दूसरे फीचर्स कैसे रहेंगे कि अगर भाई जो फेस का जो कट है वो फेस कट डिपेंड करेगा कि अगर face cut human kind of है तो ह्यूमन रिकॉग्नाइज होएगा, एनिमल काइंड ऑफ है तो कौन सा एनिमल है उसका फेस, उसका एक डाटाबेस होगा जिसमें कि सारे एनिमल्स के डाटाबेस मेंटेन हो रहे होंगे हमारे दिमाग में कि कैट के फेस कट ऐसा होता है, डॉग के फेस कट ऐसे होता है, इस तरीके से वो एक डाटाबेस चल रहा है। ऐसे हमारे माइंड में बहुत ही अनगिनत डाटाबेस बनते जा रहे हैं और उन डाटाबेस को ये कनेक्ट करते जा रहे हैं, जो कि कहलाएगा यहाँ पे Deep learning. तो Deep learning हमें क्या काम आती है? ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने के काम आती है, इमेज प्रोसेसिंग के काम आती है, स्पीच रिकॉग्निशन के काम आती है। ये जो मैं कंसेप्ट अभी रियल लाइफ का दिखा रहा हूँ, तो वही चीज हम लैंग्वेज सीखने के लिए भी करते हैं। जब हम बचपन में बोलना चालू करते हैं, हमें बोलना नहीं आता है, तो हमें कैसे सिखाया जाता है? जैसे हम देखना सीखे हैं वैसे हम बोलना भी सीखे हैं। तो ये सारे कंसेप्ट वही रहते हैं, सारे जो वैरायटी है बस इसकी बदलते जाएगी, और हमारे जितने सेंसेस है उसी से ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो बनता है। तो ये हो गया हमारे जो पूरी वैरायटी हो गई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसके अंदर Machine Learning, उसके अंदर Deep learning, और इसकी सारे के सारे आपको वैरायटी समझ में आ गई होगी, रियल लाइफ से आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि ये कोई एकदम ऐसे अलग ही कोई नई दुनिया नहीं है, जो आप बचपन से कर रहे हो उसको वो मशीन को बस कराना है, तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बन जाता है, इतना कोई हार्ड नहीं है, ठीक है। तो ये आप समझ गए तीनों पर वैरायटी। अब चलते हैं हम Cognitive computing. Cognitive computing क्या होता है? तो Cognitive computing भी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही एक सब पार्ट है। ये क्या करता है कि ये ह्यूमन लाइक इंटरेक्शन करता है मशीन के साथ। तो जैसे कि हम मशीन से बात कर सके, अभी तक मशीन से हम कैसे बात करते थे, जब फर्स्ट जनरेशन चालू हुआ तो हम क्या है वोल्टेज से बात करना चालू किए 0 और 1 से। तो वो 0 और 1 के बाद धीरे धीरे हमारा कंप्यूटर कोड वोड आया जिसमें डॉस वॉस चलता था, वहाँ पे हम कोड लिखते थे। फिर ग्राफिक्स आए, और ग्राफिक्स आए तो वहाँ पे फिर हमारे नॉर्मल इंग्लिश लैंग्वेज आई, इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू हम कंप्यूटर से बात कर सकते हैं। और अब ऐसा यूजर इंटरफेस पूरा दुनिया बदलते जा रही है, शिफ्ट होते जा रही है। अब जैसे हम मोबाइल, पहले हम टाइप वाला मोबाइल चलता था, फिर उसके बाद टच स्क्रीन वाला चलने लग गया, और अब ऐसा भी टाइम आएगा जब सिर्फ सारा काम वॉइस से होएगा, सारा हमारा जो यूजर इंटरफेस है वो पूरा वॉइस बन जाएगा, जो हम आजकल जो टाइप करते हैं वो वॉइस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो वॉइस में कन्वर्ट होएगा तो उसके लिए क्या टेक्नोलॉजी है अभी डेवलप हुई है कि वैसी? तो हाँ हो चुकी है। सीरी है, कोर्टाना है, गूगल असिस्टेंट है। सीरी एप्पल वालों का है जो ह्यूमन लाइक बात करता है, फिर उसके बाद कोर्टाना है माइक्रोसॉफ्ट वालों का, फिर गूगल असिस्टेंट है गूगल का, जो कि हम एंड्रॉइड वगैरह फोन्स में यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है Computer vision. Computer vision देखो नाम से ही समझ में आ रहा है, विजन मतलब क्या करेगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को वो लगाएगा इमेजेस में, images processing, picture, video processing में। तो यहाँ पे पैटर्न रिकॉग्नाइज करेंगे, Deep learning करेंगे, आपस में सारे डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे। पहले तो हम सीखेंगे हर एक पैटर्न से और फिर उसको कनेक्ट करेंगे और फिर पिक्चर में रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करेंगे। तो ये कैसा रहता है कि ये रियल टाइम बेसिस में होता है।
तो रियल टाइम बेसिस में कैसे ये क्या हो रहा है इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, रियल लाइफ में वापस चलते हैं हम। तो देखिए टेस्ला कार है। अब टेस्ला कार आखिर ऑटोमेटिकली कार कैसे चल सकती है, कैसे पॉसिबल है? हम जो आंखों से देख सकते हैं क्या वो मशीन भी देख सकती है? तो उसके लिए क्या कराया गया है कि चारों तरफ कैमरा लगाए गए हैं और उनको ऐसा ट्रेन किया गया है कि वो हर एक आजू बाजू के सारे जो जितने भी सराउंडिंग्स रहेगी अपनी आसपास की, उनको रियल टाइम बेसिस में रिकॉग्नाइज करेगी कि अच्छा ये रोड है, ये रोड, ये यहाँ पे पोल है, यहाँ पे ये कोई कार जा रही है, ये कोई ट्रक जा रही है, सारे ऑब्जेक्ट्स को रिकॉग्नाइज करेगी। फिर उनकी स्पीड को कैलकुलेट करेगी कि वो किस स्पीड में चल रहे हैं, फिर उस स्पीड के हिसाब से उस डिस्टेंस को कैलकुलेट करेगी। मतलब सारा फिजिक्स लगते जा रहा है वहां पे, और ये सारा चीज पूरा लगने के बाद वहां पे वो उसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो सोचो हमारा दिमाग इतना पावरफुल है कि ये जितना भी फिजिक्स है ऑलरेडी हमारे दिमाग में प्रोग्राम्ड है, हम देखते साथ ही समझ जाते हैं क्या कि ये कार से हमें कैसे आगे निकालना है, हमें ओवरटेक करना है तो किस तरीके से करना है। ये सारा जो फिजिक्स है कि किस स्पीड में जा रहे हैं, कैसा करना है, क्या करना है, वो सब हमारा दिमाग ऑटोमेटिकली कर लेता है। पर यहाँ पे कंप्यूटर अगर वो करने लग जाए तो कंप्यूटर को हम ऐसा ट्रेन कर दें तो वो बन जाएगा Computer vision. फिर आता है यहाँ पे नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। तो ये तो वही हम डेली लाइफ पे यूज कर रहे हैं। अगर हम आजकल फंक्शंस रहते हैं हमारे मोबाइल्स में कि अगर हम कुछ बोलेंगे और वो चीज़ टाइप हो जाएगी, ऐसा भी होता है। या फिर हमें ऐसा, अगर हमारे गूगल असिस्टेंट ऑन करेंगे और उसमें बोलेंगे एक अलार्म सेट करना है तो वो तुरंत अलार्म भी सेट कर देगा। तो जिस रिमाइंडर सेट करना है तो रिमाइंडर सेट कर देगा। मतलब हम जो बोलेंगे वो ऑटोमेटिकली वो उन फंक्शंस को रिकॉग्नाइज करके, इंटरप्रेट करके और वो इम्प्लीमेंट कर देगा। तो ये कहलाता है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। तो ये हमारा कंप्लीट होता है कॉमन टर्मिनोलॉजीज जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में यूज की जाती है। देखो सबसे पहले हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझा था, फिर हमने समझा था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर Machine Learning आता है, Deep learning आता है उसके अंदर, और फिर हमने ये कॉमन टर्मिनोलॉजीज देखी कि किसका क्या मतलब होता है। अब हम चलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की स्ट्रीम्स क्या क्या पॉसिबल है। तो ये इमेज एक प्रोवाइड करी गई है, काफी टाइम ये देखने को मिलता है। अब इस इमेज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए पहला स्ट्रीम है यहाँ पे Machine Learning. तो Machine Learning के अंदर आता है Deep learning और प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स। तो Deep learning और प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स हमने देखा, Deep learning कैसे यूज करता है हमारा माइंड डाटाबेस को कनेक्ट कर करके। प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स हमने देखा हाइट और वेट के तरीके से हम आगे का प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ये हो गया Machine Learning. फिर आता है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग NLP। इसके अंदर तीन स्ट्रीम दिए गए हैं। पहला है ट्रांसलेशन। हम क्या बोलते हैं, सामने वाला हमसे कुछ बात करे तो हम उसको समझ जाते हैं, ट्रांसलेट कर लेते हैं, क्लासीफाई कर लेते हैं, क्लस्टर कर लेते हैं। जैसे कि कोई हमसे इंग्लिश में बात करे तो हम समझ जाते हैं, क्लासीफाई कर लेते हैं कि अरे ये तो हमसे इंग्लिश में बात कर रहे हैं, ये हमसे हिंदी में बात कर रहा है, तो ये क्लासीफाई कर लेते हैं, क्लस्टर। और फिर इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्शन, वो क्या बोल रहा है उसका मतलब, उसका मीनिंग भी हमें आना चाहिए, तो उसका मीनिंग को भी हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस रहता है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के अंदर। फिर आता है स्पीच। स्पीच में दो है, स्पीच टू टेक्स्ट, जो हम बोल रहे हैं वो ऑटोमेटिकली टाइप हो जा रहा है, या फिर टेक्स्ट टू स्पीच। अब जो सामने वाला जो सीरी है वो अपने आप टेक्स्ट जो उसके प्रोग्राम में जो आउटपुट आ रहा है उसको हमें वो बोल के सुना रहा है। तो ये हो गया हमारा Text to speech. तो ये स्पीच वाला एक स्ट्रीम हो गया। फिर आता है एक्सपर्ट सिस्टम्स। एक्सपर्ट सिस्टम्स जैसे कि अकाउंटिंग नॉलेज जिसमें की जरूरत रहती है, तो वो हमारे यहाँ पे एक्सपर्ट सिस्टम्स रहते हैं। तो एक्सपर्ट सिस्टम्स में क्या आ जाएंगे, जैसे कि हमें जीएसटी के लिए यूज़ किया जा रहा है, मैचिंग वगैरह के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तरीके से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट यूज़ कर रहा है, ये सब हो गया एक्सपर्ट सिस्टम्स। फिर और एक आता है इसमें प्लानिंग, शेड्यूलिंग और एंड ऑप्टिमाइजिंग। जैसे कि ये कहाँ यूज़ किया जाता है, जैसे हम स्पेस में कोई रॉकेट भेजें तो पहले से ही सब प्लानिंग करनी पड़ती है, ऐसा सिचुएशन होगा तो ऐसा होना चाहिए, ये स्पीड से जाएगा, यहाँ पे ओपन होएगा, यहाँ पे ये लैंड करने के समय ये होएगा, ऐसा ये सब प्रोग्राम होंगे। तो ये सारी चीज़ प्लानिंग, शेड्यूलिंग एंड ऑप्टिमाइजिंग के अंदर आ जाती है। फिर आता है रोबोटिक्स। रोबोटिक्स जैसे कि हम देख ही रहे मैन्युफैक्चरिंग में यूज हो रहा है, तो जो जितना भी ये पार्ट है कि उसमें पहले से डिजाइन कर दिया जाता है कि आपको ऐसा ऐसा ये प्रोसेस करना है, तो फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो रिकॉग्नाइज करता है उन चीज़ों को, इमेज प्रोसेसिंग वगैरह करेगा और जो बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे वर्क करेगी और फिर वो रोबोटिक काम करेगा। फिर आता है विजन। विजन में हमने देखा इमेज रिकॉग्निशन और मशीन विजन, ये कंप्यूटर विजन कहलाएगा। तो इमेज को रिकॉग्नाइज कर ले रहा है और कंप्यूटर में विजन आ जा रहा है। कंप्यूटर विजन का भी हमने फुल डेफिनेशन देखा था, जिसमें हमने कि टेस्ला कार की मदद से समझा था। इसमें मैं एक और एग्जांपल ले सकता हूँ, अगर हम कंप्यूटर विजन को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो एक लास्ट है क्योंकि इसका, तो मैं इसका एक एग्जांपल और ले लेता हूँ। देखिए जैसे आजकल क्या होता है, अभी मेरे साथ रिसेंटली हुआ था, मैं नियर बाई सिटी में रायपुर गया हुआ था, तो रायपुर में मैं नॉर्मल रोड पे जा रहा हूँ, वहाँ पे स्पीड मेरी लगभग 60 की होगी। अब 60 की स्पीड में चल रहा हूँ और वहाँ पे कोई एक कैमरा लगा हुआ था, उसने रिकॉग्नाइज कर लिया मेरे कार को, और वो वहाँ का लिमिट एक्चुअली था 40 की स्पीड रहनी चाहिए थी वहाँ पे, पर मैं वहाँ पे 60 की स्पीड पे चला रहा था। वो थोड़ा सा मतलब सिटी का एरिया था पर खाली रोड थी, तो मैं अपना 60 की स्पीड में मैं ध्यान ही नहीं दिया कि यहाँ पे कोई कैमरा भी हो सकता है और वो मेरी स्पीड भी देखेगा, और जो कि यहाँ की स्पीड भी 40 होगी। अब इतना तो हम ध्यान नहीं दे पाते हैं, कभी कभार हमसे भी गलती हो जाती है। तो अब ये जो गलती हो गई, पर हमसे तो हो गई, अगर कोई पुलिस वाला तो वो भी चलो समझ जाता, पर मशीन यहाँ पे नहीं समझने वाली थी। उसने ऑटोमेटिकली मेरे अपने कैमरे से मेरी फोटो ले ली मेरे कार की और मेरे को एक चालान भेज दिया कि आप ओवर स्पीड ड्राइविंग कर रहे थे। तो मैं भी कंफ्यूज कि ये कौन सा लोकेशन है, मैं कब ओवर स्पीड ड्राइविंग कर लिया, बड़ा कंफ्यूजन में था क्योंकि ऐसा तो कभी हुआ नहीं। और फिर मैं देखा कि अच्छा ये वाली स्पीड यहाँ पे 40 की स्पीड पे चलाना था। तो फिर मेरे को कहा कि ये जो सिचुएशन है ये कंप्यूटर विजन कहलाता है। तो कंप्यूटर क्या कर रहा है, वो कैमरा क्या है, कैमरा ऐसा डिजाइन है कि वो ऑटोमेटिकली पूरा उस स्पीड वगैरह कैलकुलेट कर ले रहा है उस मूवमेंट के हिसाब से, और वो कैप्चर कर ले रहा है। जैसे ही उसकी में जो प्रोग्राम में जो चीज़ें जो डेवलप की गई है उसके हिसाब से वो कैप्चर कर ले रहा है, और उसको तुरंत तुरंत वो ऐसा ऑटोमेट किया गया है कि मेरे को डायरेक्टली वो चालान मेरे डायरेक्टली मेल मोबाइल सब में आ गया, ऐसा प्रोग्राम कर दिया गया है। तो ये क्या कहलाएगा, कंप्यूटर विजन, मशीन विजन कहलाएगा। After completing AI streams, let's start why AI is important. So the first point is AI automates repetitive learning.
देखिए, कंप्यूटर को अगर हम कुछ कमांड दें और अगर वो कुछ काम करे तो उसको जितने बार भी हम करने बोलेंगे वो काम को वो कर लेगा, उसको थकान नहीं होगी। और अगर वही काम अगर किसी इंसान को दिया जाए तो वो थोड़ी देर में थक जाएगा, वो बार बार सेम काम नहीं कर सकता, पर कंप्यूटर कर सकता है। तो यहाँ पे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो उसका यहाँ पे इंपॉर्टेंस निकल के आता है कि जो काम है इंसान नहीं कर पा रहे हैं वो काम मशीन कर सकती है। सेकेंड इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि AI जो है वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स का जो इंटेलिजेंस है उसको बढ़ा देता है। या जैसे अलग से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोई प्रोडक्ट नहीं बिकता मार्केट में, वो ऑलरेडी कोई प्रोडक्ट रहता है उसमें ऐड कर दिया जाता है। जैसे कि अगर हम देखें कि मोबाइल फ़ोन में अगर जो हमारे जो वॉइस रिकॉग्निशन की कैपेबिलिटी जैसे सीरी, कोर्टाना और इस तरीके के जो फंक्शंस आए हैं वो अपने मोबाइल के इंटेलिजेंस लेवल को बढ़ाते हैं, तो वो किसी दूसरे एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के इंटेलिजेंस को बढ़ाने का काम करते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंस है AI adapts through progressive learning algorithm. देखिए अब ये क्या होता है प्रोग्रेसिव लर्निंग एल्गोरिदम। इसमें एल्गोरिदम जो है वो जो कंप्यूटर में जो प्रोग्राम बना हुआ है, कोडिंग लिखी हुई है, वो क्या रहती है कि अपने आप चेंज होती है। कैसे चेंज होती है? डाटा की मदद से चेंज की जाती है। तो AI क्या करता है कि जो डाटा रहता है उससे कुछ स्ट्रक्चर, कुछ रेगुलरिटीज ये सब खोजने की कोशिश करता है। अगर वो उसको मिल जाएगी तो उससे वो एक स्किल डेवलप कर लेगा जिससे वो एल्गोरिदम बना लेगा। तो ये जो एल्गोरिदम रहता है इसको क्लासीफायर बोलते हैं या प्रेडिक्टर बोला जाता है। अब देखिए ये एक जो टेक्निक है, ये जो पूरा डाटा से वापस एल्गोरिदम को चेंज करने की जो टेक्निक है इसको बैक प्रोपगेशन बोला जाता है। देखिए ये इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए ये सारे वर्ड्स जो है क्लासीफायर, प्रेडिक्टर, ये किसको बोलते हैं? एल्गोरिदम को। और ये जो पूरी टेक्निक रहती है जिससे कि हम डाटा की मदद से पीछे जो लर्निंग करते हैं इसको बोलते हैं बैक प्रोपोगेशन। ये AI technique है। और ये इसमें कौन सी एल्गोरिदम टेक्निक यूज की जा रही है? Progressive learning algorithm. तो देखिए एक सिंपल से इस इंपॉर्टेंस वाले पैराग्राफ में हमारे पास कितने सारे नए वर्ड्स हैं और कितने सारे नए क्वेश्चंस बन सकते हैं। हर एक चीज के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो ये जो फोर्थ इंपॉर्टेंस है ये डिपेंड करता है न्यूरल नेटवर्क्स पे। तो न्यूरल नेटवर्क्स में क्या होता है कि हिडन लेयर्स बनते जाते हैं, एक के अंदर एक के अंदर एक लेयर्स बन रहे हैं डाटा के। और अगर इसको आपको समझना है तो आप जब अपन गूगल में कुछ भी सर्च करते हैं और या तो हमें गूगल जो हमें एड्स दिखाता है तो वो हम क्या हम चाहते हैं, हमारी क्या पसंद है क्या नापसंद है, वो सब गूगल को पता रहता है। कैसे पता रहता है? तो बहुत सारे हिडन लेयर्स रहते हैं जो एक के बाद एक के बाद एक हमारे डाटा को सेव करते जा रहे हैं। तो इसमें बहुत बड़ा डाटा इस्तेमाल किया जा रहा है हमारी सोच को समझने के लिए कि हम क्या चाहते हैं, हम क्या हम पसंद करते हैं, क्या हम फट से खरीद लेंगे, अगर देखते साथ हमें कुछ ऐसा दिखा ऐड किसी चीज़ का तो हम उसको खरीद लेंगे। तो ये सारी चीज़ों को बिग डाटा बोला जाता है, जो बहुत सारा डाटा है, अलग अलग टेबल्स है, और वो सारे को हम जो Deep learning जो की जा रही है, यहाँ पे न्यूरल नेटवर्क्स बनाए जा रहे हैं, हिडन लेयर्स बनाए जा रहे हैं। अगर जैसे हमारे पास ऐड आया, कई बार हम समझ नहीं पाते कि ये ऐड हमें क्यों दिखाया जा रहा है, पर कहीं ना कहीं कहीं ना कोई हिडन होगा कि वो चीज़ जो हमें वो उस चीज़ तक लेके जाती है, इंटरेस्ट दिलाती है। ऐसी कोई चीज़ तो हम कभी देख रहे होंगे, कभी कोई यूट्यूब में कुछ देख रहे होंगे या फिर हम किसी वेबसाइट में कुछ सर्च कर रहे होंगे जिसके कारण वो चीज़ वहाँ पे सेव हो गई। तो ये रहता है हमारा न्यूरल नेटवर्क, जो कि था फोर्थ इंपॉर्टेंस।
उसके बाद जो फिफ्थ इंपॉर्टेंस ये है कि AI की मदद से हम बहुत ही एक्यूरेट आंसर्स हम पा सकते हैं, क्योंकि क्या होता है कि इसमें डाटा की मदद से यहाँ पे neural networks, deep neural networks build किए जा रहे हैं। तो जितना ज़्यादा डाटा अवेलेबल होगा उतना ज़्यादा एक्यूरेसी हमें मिल पाएगी। जैसे अगर हम देखें कि गूगल सर्च वगैरह में और गूगल फोटोज़ वगैरह में जितना ज़्यादा हम जैसे लोगों की फ़ोटोज़ ऐड करते जाएंगे, तो एक ही पर्सन की गूगल फोटोज़ में फ़ोटोज़ अलग अलग तरीके से ऐड करते जाएंगे तो उतना ज़्यादा तरीके से वो उस पर्सन को रिकॉग्नाइज करना चालू कर देगा। फिर अगर अंधेरे में एकदम डार्क फोटो भी अगर हम किसी की डाल दे, अंधेरे में किसी की फोटो खींची हुई, तो भी वो पहचान लेगा, क्योंकि उसके बाद इतने सारे कॉम्बिनेशंस रहेंगे उस चेहरे को पहचानने के कि उसके लिए आसान हो जाएगा ये। तो एक्यूरेसी है वो हमें प्रॉपर मिल जाएगी। तो आजकल क्या हो गया कि डाटा की कीमत हो गई है। अब देखो जियो इतना बड़ा जो ऑफर लाया, या उसका मेन मकसद क्या था, डाटा इकट्ठा करना। तो ये जो data is a new oil बोला जा रहा है, मतलब ये एक प्रकार से उसके लिए, वैसे तो इंटरनेट बोलते हैं इंटरनेट is, but वो एक डाटा है, उसके लिए एक डाटा ही है मेन। जो इंटरनेट में जो चीज़ें अवेलेबल है वो क्या है, डाटा। तो डाटा आजकल एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बन गई है, क्योंकि देखिए डाटा की मदद से ही खुद एल्गोरिदम खुद सब कुछ सीख सकता है आजकल। तो डाटा कितना इंपॉर्टेंट हो गया है, उसी के बेसिस में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पूरा डिपेंड करने लग गया है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंस। अब हम नेक्स्ट चलते हैं टाइप्स ऑफ AI की तरफ कि AI कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो AI को अगर हम टाइप्स में बांटे तो उसके पहले हमें उसके किस बेसिस में हम बांट रहे हैं वो पहले डिसाइड करना पड़ेगा। पहला जो AI को बांटने का तरीका हमने निकाला है वो है कैपेबिलिटीज की मदद से, कि उसकी क्या कैपेबिलिटी है, AI क्या काम कर सकता है। तो पहला तो है, इसमें आता है वीक AI और नैरो AI, उसके बाद दूसरा है जनरल AI और तीसरा है सुपर AI। तो देखो ये जो तीन दिया हुआ है इसमें से अभी तक मार्केट में सिर्फ वीक और नैरो AI ही डेवलप हो पाए हैं, जनरल और सुपर आज तक अभी बना नहीं है। क्यों नहीं बना है, अब इसका कारण देखते हैं कि इसमें तीनों वर्ड्स में डिफरेंस क्या है। तो जब वीक और नैरो AI की बात करी जाती है तो यहाँ पे बोला ऐसा AI की बात करी जा रही है जो कि एक डेडिकेटेड टास्क करता है अपने इंटेलिजेंस से। एक उसको फिक्स टास्क दे दिया जाएगा कि ये आपको करना है तो वो वही काम करेगा, अपने ऐसे खुद से अलग से कोई दिमाग नहीं लगाएगा। वही जनरल AI क्या करता है, वहां पे ह्यूमन लाइक उसका इंटेलिजेंस रहना चाहिए कि वो खुद से भी अपना थोड़ा बहुत दिमाग लगा ले। तो ये ऐसा अभी डेवलप नहीं हो पाया है कि वो खुद से भी अपने आप दिमाग लगा ले, कुछ अलग से कुछ एक्स्ट्रा काम भी कर ले। और फिर सुपर AI आता है। सुपर AI क्या बोलता है कि ऐसा इंटेलिजेंस हम सॉफ्टवेयर बनाएंगे जो कि ह्यूमन से भी अच्छा होगा। देखिए वीक नैरो में क्या हुआ कि एक स्पेसिफिक टास्क कर रहा है वो अपने इंटेलिजेंस लेवल को यूज करके, यहाँ पे ह्यूमन के जितना नहीं कर पाता वो पर कर लेता है, मतलब हमारे दिमाग से जितना नहीं कर पाता पर वो अपने हिसाब से जो उसको काम दिया जाता है वो कर लेता है। जनरल AI में क्या हुआ कि ह्यूमन जैसा काम करना चाहिए कि सारा कुछ अपने आप से सब कुछ लॉजिक लगा दे। हम क्या है दिमाग से भी सोचते हैं, दिल से भी सोचते हैं, और ये सारी चीज़ों पे वो जो हमारे काम रहते हैं वो डिपेंड करते हैं। तो ये क्या हो गया, जनरल AI हो गया। तो वो जनरल AI डेवलप ही नहीं हो पाया है क्योंकि अभी तक वो दिमाग से सोचने वाला काम कर सकता है पर दिल से सोचने वाला अभी तक कोई डेवलप ही नहीं हुआ है। वही सुपर AI जो ह्यूमन से भी अच्छा काम करे तो वैसा भी कोई अभी डेवलप नहीं हुआ है। तो इसीलिए यहाँ पे बोला जाता है कि वीक AI और नैरो AI यही अभी तक मार्केट में आए।
तो ये था हमारा कैपेबिलिटीज के हिसाब से हमने तीन तरीके का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समझा। अब हम चलते हैं फंक्शनैलिटी के हिसाब से कि क्या है, फंक्शनैलिटी के हिसाब से भी बांटा जा सकता है AI को। इसमें जो है टोटल चार प्रकार के होते हैं। पहला होता है रिएक्टिव मशीन्स, दूसरा लिमिटेड मेमोरी, तीसरा थ्योरी ऑफ माइंड और चौथा सेल्फ अवेयरनेस। तो पहला जो है रिएक्टिव मशीन्स, इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है कि ये खाली रिएक्ट करेगा, मतलब रिएक्ट करेगा मतलब कोई करंट सिनेरियो इसको दे दिया जाएगा, काम दे दिया जाएगा, उस काम पे ये खाली रिएक्ट करेगा। जैसे एक समझ लो एक फॉर्मूला है, तो वो फॉर्मूला है, यहाँ पे अगर हम अगर कोई वो डाटा को देखेगा, वो फॉर्मूला लगाएगा और उसका वो आउटपुट दे देगा। तो ये इस टाइप का reactive machine kind of artificial intelligence हो गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कोई डाटा इसको स्टोर नहीं किया जा रहा है, यहाँ पे जैसे ही वो तुरंत आता है डाटा उसी समय उसको प्रोसेस किया जाता है और यहाँ पे उसका रिजल्ट आ जाता है। उसी दूसरे तरीके से होता है लिमिटेड मेमोरी। लिमिटेड मेमोरी क्या है कि शॉर्ट टाइम ऑफ पीरियड के लिए यहाँ पे डाटा को स्टोर किया जाता है। अब ये कैसे स्टोर करेगा, जैसे इसका एग्जांपल ले लेते हैं हम टेस्ला। जो टेस्ला कार क्या करती है, जो सेल्फ ड्राइविंग कार्स है, तो वहां पे क्या ये होता है कि जैसे सामने बगल से कोई कार जा रही है या कोई ट्रक आ रही है, तो उसकी क्या स्पीड है और वो जो भी डाटा है, कितना बड़ा, कितनी बड़ी ट्रक है, कौन सी गाड़ी है, ये सारा जो डाटा रहता है वो उसको रिकॉर्ड कर लेता है, उसको सेव कर लेता है एक शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए। जब तक वो गाड़ी से वो पास नहीं हो जाते हम, तब तक वो सारा डाटा उस अपनी टेस्ला कार में रिकॉर्डेड रहेगा और उसकी मदद से सारे जो एल्गोरिदम है वो वर्क करना चालू कर देंगे कि उसकी स्पीड के हिसाब से रिकॉग्नाइज करेंगे कि हम उस गाड़ी तक कितनी देर में पहुंचेंगे, हमसे कितना डिस्टेंस उसका रहना चाहिए, ये सारी चीजें जो है वो ऑटोमेटिकली काम करना चालू कर देगा। तो ये था लिमिटेड मेमोरी। तीसरा आता है थ्योरी ऑफ माइंड। तो थ्योरी ऑफ माइंड ये फिर एक हाइपोथेटिकल कंसेप्ट हो गया है क्योंकि ऐसा अभी तक बना नहीं है। कैसे, क्योंकि ये क्या बोलता है थ्योरी ऑफ माइंड कि ऐसा AI बनाना है हमें जो कि ह्यूमन इमोशंस को भी समझ ले, पीपल को समझ ले, बिलीफ्स को समझ ले और इंसानों जैसे बात करे। जैसे समझ लो अभी बीच बीच में लॉन्च हुए थे कुछ रोबोट्स जो इंसानों जैसा बात करते थे, बट वो सिर्फ वो जो उनको रिकॉर्डेड रहता है वही वो टेक्स्ट टू स्पीच और स्पीच टू टेक्स्ट वाला ही काम कर रहे थे वो। वहां पे मतलब ऐसा नहीं हो रहा है कि वो खुद ह्यूमन इमोशंस को समझ रहे हैं, पीपल को समझ रहे हैं, ये सारी चीजें अभी पॉसिबल नहीं हुई है। फिर नेक्स्ट आता है सेल्फ अवेयरनेस। तो ये भी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक वैरायटी है सेल्फ अवेयरनेस। ये भी अभी हाइपोथेटिकल है, अभी आया नहीं है। क्यों नहीं आया है? क्योंकि ये क्या बोलते हैं कि हमें ऐसी मशीन बनाना है जो कि जिसकी खुद की कॉन्शियसनेस हो, उसके बाद उनके उसके खुद के सेंटिमेंट्स होने चाहिए और सेल्फ अवेयरनेस होना चाहिए, सब कुछ वो समझे, मतलब समझ लो ह्यूमन जैसा हो, ह्यूमन से भी अच्छा हो, ऐसा कोई बनाना है हमें आर्टिफिशियल। तो अभी तक ये ऐसा बना नहीं है। तो अभी देखो मार्केट में सिर्फ दो ही अवेलेबल है फंक्शनैलिटी के हिसाब से, एक होते हैं रिएक्टिव मशीन्स, दूसरे होते हैं limited memory. Theory of mind और सेल्फ अवेयरनेस ये अभी तक बने नहीं है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है AI के प्लेटफॉर्म्स क्या क्या है।
तो देखिए प्लेटफॉर्म्स में अगर हम देखें तो 5 यहाँ पे कंपनीज है जो बहुत बड़ी कंपनीज है जिनके खुद के प्लेटफॉर्म्स है जहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो कोडिंग्स है वो की जा सकती है। ये एक्चुअली जो कोडिंग्स होती है पाइथन की मदद से की जाती है। यूजुअली ज़्यादातर पाइथन चलता है और भी लैंग्वेजेस यूज़ किए जा सकते हैं, पर पाइथन जो कि है बहुत पॉपुलर लैंग्वेज हो रखा है आज की डेट पे। तो पाइथन की मदद से हम यहाँ पे कोडिंग्स कर सकते हैं और ये इन प्लेटफॉर्म्स की मदद ले सकते हैं। या प्लेटफॉर्म्स कैसे हैं, जैसे कि IBM वालों का है वॉटसन एनालिटिक्स। देखिए ये सारे नाम आपको याद रहने चाहिए क्योंकि इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि कौन सा प्लेटफॉर्म किसका है। तो IBM का है वॉटसन एनालिटिक्स, गूगल का है डीप माइंड या टेंसर फ्लो बोला जाता है। तो मेरे को जो सबसे बेस्ट लगा वो गूगल का लगा, डीप माइंड, जो कि टेंसर फ्लो प्लेटफॉर्म है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट का आता है कॉग्निटिव सर्विसेज, फिर अमेजॉन का AWS AI services और फेसबुक का आता है FB learner flow. तो इस तरीके से 5 जो बहुत बड़े प्लेटफॉर्म है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। अब नेक्स्ट हम चलते हैं AI and speech recognition, कि स्पीच रिकॉग्निशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क्या रोल चल रहा है। तो देखिए यहां पे है ना दो चीज आपको समझना पड़ेगा, एक होता है स्पीच रिकॉग्निशन और एक होता है वॉइस रिकॉग्निशन। तो जो वॉइस रिकॉग्निशन है वो स्पीच रिकॉग्निशन का एक सबसेट है। अब एकदम नाम सिमिलर है, वॉइस और स्पीच सब तो सेम ही लग रहा है मेरे को, क्या डिफरेंस है भाई इन दोनों में। तो ये देख लेते हैं। सबसे पहले जो स्पीच रिकॉग्निशन है ये क्या करता है, वर्ड्स को आइडेंटिफाई करता है, और जो वॉइस रिकॉग्निशन है वो कौन सा पर्सन वो बोल रहा है उसको रिकॉग्नाइज करता है। जैसे अगर हमने मोबाइल में कमांड दी अनलॉक the screen, तो फट से हमारी स्क्रीन अनलॉक हो जानी चाहिए। तो ये क्या हो गया, स्पीच रिकॉग्निशन। और वही हमारे जगह हमारे भाई ने अगर कमांड दिया हमारे मोबाइल में अनलॉक the screen, तो वो नहीं खुलना चाहिए क्योंकि वहां पे वॉइस रिकॉग्निशन भी लगना चाहिए। क्योंकि देखिए ये बहुत जरूरी है दोनों में डिफरेंस करना कि स्पीच रिकॉग्निशन का मतलब है कि वो सिर्फ जो हम बोल रहे हैं उसको वो समझ पा रहा है, और इसके साथ इसमें एक जो इसका सब पार्ट आता है जो कि वॉइस, जो वो समझ तो पा रहा है पर कौन बोल रहा है उसको भी समझ पा रहा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसीलिए यहाँ पे दो निकल के आ गए हैं, जो कि ये पहला वॉइस रिकॉग्निशन और दूसरा है स्पीच रिकॉग्निशन। पहले भी मैंने ये बात बोली है कि आगे चल के जमाना ऐसा हो जाएगा जहां पे जो मोबाइल में आए, पहले कोडिंग्स में थे, फिर कोडिंग से मोबाइल में टच स्क्रीन में आए, टच स्क्रीन के बाद हम वॉइस में कन्वर्ट हो गए, वॉइस में जो भी हम कुछ बोल रहे हैं उससे ही हम सारा काम हो रहा है। तो वो धीरे धीरे ये बोलने वाला जो है एलेक्सा जैसे जो डिवाइसेस है वो मार्केट में बढ़ते चले जाएंगे और मोबाइल में भी ऐसे फीचर्स जो है वो बढ़ते चले जाएंगे। जैसे अगर आज की डेट में हम जो फेसबुक में टच करके लाइक कर रहे हैं, उसके बाद ऐसा फीचर्स आएगा थोड़े टाइम बाद कि हम बोलेंगे लाइक this photo तो लाइक हो जाएगा, कमेंट this on photos तो वो अपने आप फिर वो जो हम बोलेंगे वो कमेंट हो जाएगा। वैसे तो ये आज भी बन सकता है, पर धीरे धीरे लोगों का इसमें जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादा डेवलप होएगा और फिर आगे चल के सारा काम इसी से होने लग जाएगा। इसलिए जो ये स्पीच रिकॉग्निशन है इसको नेक्स्ट डोमिनेंट यूजर इंटरफेस बोला जाता है। ये भी एक क्वेश्चन आ सकता है, नेक्स्ट डोमिनेंट यूजर इंटरफेस किसको बोला जा रहा है यहाँ पे, स्पीच रिकॉग्निशन।
नेक्स्ट सेक्शन जो आता है वो है कुछ प्रॉब्लम टाइप्स है, उनके लिए कौन सी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो एनालिटिक टेक्निक है वो हम क्या यूज करें, वो हमें यहाँ पे डिसाइड करना है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि यहाँ से ढेरों क्वेश्चन बन सकते हैं, हर एक पॉइंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम्स है। तो पहला प्रॉब्लम है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे डाटा हमारे पास आते जा रहा है, हमें उसे बांटना रहता है टेबल्स में। जैसे मान लो एक प्रोग्राम है जो कि फोटोज को रिकॉग्नाइज करने का काम कर रहा है, पीपल को रिकॉग्नाइज करने का। तो अलग अलग डाटाबेस बने हुए हैं हर पीपल के, तो वो अपने आप उस डाटा को बांटेगा। जैसे कि एक प्रोग्राम है एनिमल्स को रिकॉग्नाइज करने का, तो जैसी फोटो आ रही है वहां पे सामने, वहां पे डॉग की फोटो आ रही है तो वो डॉग के डाटाबेस में डालेगा, कैट की फोटो आ रही है तो कैट के डाटाबेस में डालेगा। इस तरीके से जितने एनिमल्स आते जाएंगे उन सब की फोटोज को अलग अलग क्लासीफाई करते जाएगा। तो इन क्लासिफिकेशंस करने के लिए जो टेक्निक यूज की जा रही है AI में, वो टेक्निक का नाम रहता है यहाँ पे CNN। इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्वोल्यूशनल Neural Network. तो कॉन्वोल्यूशनल Neural Network एक टेक्निक हो गई, और दूसरा है लॉजिस्टिक रिग्रेशन। तो ये देखिए, ये जो नाम है वो आपको याद करने पड़ेंगे और ये क्या काम आ रहे हैं, तो ये क्लासिफिकेशन के काम आते हैं जो कॉन्वोल्यूशनल Neural Network है और लॉजिस्टिक रिग्रेशन जो। ये हो गया पहला। दूसरा प्रॉब्लम समझते हैं, कंटिन्यूअस एस्टिमेशन। अब कंटिन्यूअस एस्टिमेशन क्या होता है, यहां पे हमें ऐसी टेक्निक लगानी है जो कि हर समय कुछ ना कुछ डिसाइड करते रहेगी। मतलब कैसे रहेगा, डिसाइड कैसे करेगी, जैसे स्टॉक खरीदना है कि नहीं खरीदना है, जैसे जिसको हम एल्गो ट्रेडिंग बोलते हैं, तो वो भी इसका पार्ट बन सकता है, एल्गो ट्रेडिंग। उसके बाद आता है कि वेदर फोरकास्ट करना, कंज्यूमर की सेंटिमेंट्स को डिसाइड करना, टाइम सीरीज जहाँ पे इन्वॉल्व होगी, डाटा जहाँ पे इन्वॉल्व होगा, टाइम सीरीज काइंड ऑफ, तो वो वहाँ पे ये टेक्निक्स को यूज की जा सकती है। तो अब कौन सी टेक्निक्स है, यहाँ पे टेक्निक का नाम होता है फीड फॉरवर्ड Neural Network और दूसरा होता है लीनियर रिग्रेशन। लीनियर रिग्रेशन तो आपका शायद सुना हुआ होगा, सीपीटी के समय हमने पढ़े थे लीनियर रिग्रेशन। रिग्रेशन एक चैप्टर हुआ करता था, याद करो सीए फाउंडेशन के दिन, तो वहाँ पे आपने ये पढ़ा होगा लीनियर रिग्रेशन। रिग्रेशन में क्या होता था कि हम प्रेडिक्ट करते थे, एक्स दिया हुआ रहता था, वाई को प्रेडिक्ट करना रहता था। तो वहाँ पे क्या रहता था कि हम पास्ट का एक कोरिलेशन डेवलप करते थे और उसकी बेसिस पे हम रिग्रेशन जो फॉर्मूला है उसको यूज़ करते थे। चलिए छोड़िए, अभी हम स्टैटिस्टिक्स में वापस नहीं जाते, हमें बस अब यहाँ पे ये नाम याद रखना है कि लीनियर रिग्रेशन एक प्रकार का एक टेक्निक होता है जो कि कंटिन्यूअस एस्टिमेशन का काम करता है, और दूसरा है फीड फॉरवर्ड Neural Network. तो इस तरीके से दो ये हमारे पास टेक्निक्स अभी हमने यहाँ पे सीख लिया है, दो प्रॉब्लम्स हमने डिसाइड कर लिया है और उन दोनों प्रॉब्लम्स के लिए हमने अभी तक चार टेक्निक्स का यहाँ पे नाम सीखा है। अब थर्ड आता है क्लस्टरिंग। क्लस्टरिंग का मतलब होता है फीचर्स के हिसाब से डाटा को बांटना।
अब फीचर्स के हिसाब से कैसे, मतलब मान लो जो गूगल कर रहा है वो क्लस्टरिंग का यूज कर रहा है, वो कैसे करता है कि डेमोग्राफिक्स की स्टडी करता है, कस्टमर्स कौन से डेमोग्राफिक्स के कस्टमर्स है जिनको ये प्रोडक्ट अगर हम ऐड दिखाएंगे तो उनको पसंद आएगा। उसके बाद कौन से बायर का क्या बिहेवियर है उसको स्टडी करता है, प्रेफरेंसेस क्या क्या है उसको स्टडी करता है, और उसके हिसाब से हर कस्टमर को अलग अलग कैटेगरी कैटेगरी में बांटते जा रहे हैं, तो एक क्लस्टर बनाते जा रहे हैं। तो ये जो क्लस्टर बनाने का काम रहता है इसके लिए दो टेक्निक्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की यूज की जा सकती है। पहला है के मीन्स और दूसरा है एफिनिटी प्रोपोगेशन। मैं समझ रहा हूँ आप लोग के लिए बहुत टेक्निकल हो रहा है ये नाम हम याद करना, बट आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में ये आ सकते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो के मीन्स करके एक टेक्निक होती है और एफिनिटी प्रोपोगेशन नाम का एक टेक्निक होता है। ये दोनों टेक्निक क्या करती है, क्लस्टर में बांटने का काम करती है। ठीक, चलिए अब चलते हैं हम नेक्स्ट जो हमारी टेक्निक है उसके तरफ। उसके लिए उसके जो दिक्कत है पहले हम उसको समझते हैं। दिक्कत का नाम है यहाँ पे एनोमली डिटेक्शन। इसका मतलब होता है कुछ हट के, अगर हमें कुछ डाटा, हम कुछ एक डाटा की स्टडी कर रहे हैं और अचानक से उसमें कुछ हमको कुछ ऐसा डाटा मिलता है जो एकदम हटके है उस डाटा से, मतलब अरे ये क्या आ गया करके इसके बीच में, तो मतलब क्या है, सस्पिशियन क्रिएट करता है, जो कि फ्रॉड डिटेक्शन के काम आ सकता है। फ्रॉड डिटेक्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, ये सारी चीजों में जो आइडेंटिफाई करने के लिए काम आता है, उसके लिए कौन सी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक लगाई जाए। तो ये एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है कि फ्रॉड डिटेक्शन के लिए कौन सी टेक्निक यूज की जा सकती है, और ऑप्शंस में रहते हैं के मीन्स, एफिनिटी प्रोपोगेशन, और साथ में ये जो इसके अभी हम नए नाम सीखने वाले हैं जो कि है सपोर्ट वेक्टर मशीन्स और के नियरेस्ट नेबर्स और न्यूरल नेटवर्क्स। इस तरीके से ये जो तीन टेक्निक्स है वो उसके नाम दिए रहते हैं। तो आपको चूज करना है इनमें से सपोर्ट वेक्टर मशीन्स, और इनमें से जो नाम दिया वो रहेगा उसको। तो क्या नाम याद रखना है आपको एनोमली डिटेक्शन में, एक होता है support vector machine, support vector machine, देखिए याद करते जाइए सपोर्ट वेक्टर मशीन, उसके बाद के नियरेस्ट नेबर्स। तो देखिए के मीन्स और के नियरेस्ट नेबर्स, ये दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है। के मीन्स किसके लिए? क्लस्टरिंग करने के लिए, और के नियरेस्ट नेबर्स किसके लिए? फ्रॉड वगैरह डिटेक्शन के लिए, ठीक है। और उसके बाद है न्यूरल नेटवर्क्स। तो न्यूरल नेटवर्क्स भी किसके लिए यूज किए जा रहे हैं यहाँ पे? फ्रॉड डिटेक्शन के लिए। अब लास्ट जो आता है प्रॉब्लम वो है रिकमेंडेशंस का, कि ऐसा कोई AI टेक्निक्स बताओ जो कि रिकमेंड कर सके। रिकमेंड काय में होता है, जैसे कि हम नेटफ्लिक्स में देखते हैं, अमेजॉन में हमें रिकमेंड करते हैं कि आपको हो सकता है कि आप ये वाला मूवी आपको पसंद आए, ये सीरीज आपको पसंद आए, और फिर आप देखते हो तो हाँ भाई आपको वो पसंद आ रही है। तो ये इसको कैसे पता, नेटफ्लिक्स को कैसे पता कि हमें ये पसंद आएगा? हमारे पास्ट प्रेफरेंस से वो पूरा डाटा इकट्ठा कर रहा है कि हम कौन से चैनल का देखते हैं, कौन से एक्टर्स का देखते हैं, कौन से एक्ट्रेस का देखते हैं, वो सारी जो डाटा है वो इकट्ठा करते जा रहे हैं और उसके हिसाब से वो यहाँ पे रिकमेंडेशन देता है। तो इसमें जो टेक्निक यूज की जाती है उसको बोला जाता है कोलैबोरेटिव फिल्टरिंग। कोलैबोरेटिव फिल्टरिंग, ठीक है। तो कोलैबोरेटिव फिल्टरिंग क्या काम आ रही है? हमें रिकमेंडेशंस देने के काम आ रही है। इस तरीके से ये थी हमारी सारी टेक्निक्स। तो यहाँ पे अब टेक्निक्स खत्म करने के बाद हम चलते हैं AI के एडवांटेजेस क्या क्या है। अब ये इतना सारा कुछ हमने AI सीखा, ये सारी चीजों से हमें क्या एडवांटेजेस मिल रहे हैं। तो पहला है कि एरर रिडक्शन हो रहा है। अभी एरर रिडक्शन बहुत जरूरी था। अब देखिए इसका सिचुएशन एक सोच के देखिए, अगर स्पेस एक्सप्लोरेशन का काम चल रहा है, कोई एक रॉकेट गई है मार्स में, अब वहाँ पे एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ और वो जो रॉकेट है वो क्रैश हो जाएगा और हमारी जो सालों की मेहनत, करोड़ों रुपए के जो लगाए हुए हैं, वो सब पूरे एक सेकंड में बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए यहाँ पे एक्यूरेसी जो है वो एटमोस्ट इंपॉर्टेंस रखती है, इसीलिए यहाँ पे AI की मदद ली जाती है। दूसरा आता है डिफिकल्ट एक्सप्लोरेशन। तो डिफिकल्ट एक्सप्लोरेशन का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे रोबोटिक्स और AI को मिला दिया जाता है, और रोबोटिक्स और AI को मिला के जो ह्यूमंस की लिमिटेशन रहती है, जो जहाँ पे ह्यूमंस नहीं पहुंच सकते, कि जैसे ओशन का फ्लोर तक पहुंचना है, वहाँ पे अब ह्यूमंस के लिए पॉसिबल नहीं है, वो उतना प्रेशर हैंडल नहीं कर पाएंगे और वो डायरेक्टली वहाँ पे अगर कोलैप्स हो जाएंगे अगर ज़्यादा नीचे गए तो डाइविंग की, तो इसीलिए क्या है कि यहाँ पे एक मशीन्स को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ली जाती है। फिर अगर हमें ऑयल माइनिंग्स वगैरह है तो यहाँ से भी मदद ली जाती है। फिर तीसरा आता है डेली एप्लीकेशंस। तो डेली एप्लीकेशन मतलब अब आज की डेट में अगर हम देखें तो डेली जो काम करते हैं उसका एक पार्ट बन चुका है। हमारे मोबाइल्स में है, जब भी हम कोई भी ट्रैवल करते हैं जीपीएस की मदद लेते हैं। जीपीएस क्या है? वो भी एक प्रकार का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक है। तो जीपीएस की मदद ले रहे हैं जो मैप्स में हमें रास्ता दिखा रहा है। उसके बाद मोबाइल्स में हमारे पास इतने सारे फंक्शंस आ गए हैं जो हमें यूज़ कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। उसके बाद हम देखें कि फेसबुक वगैरह में फोटो डालते हैं, ऑटोमेटिकली टैग हो जाता है कि इसमें पर्सनस कौन कौन है इस फोटो में। मतलब फेसबुक को पता है भाई, फोटो देख के बता देता है। अब कोई रैंडम बंदे ने हमारी कोई फोटो डाली, एक बार मेरे साथ ऐसा हुआ कि कोई जिनको मैं जानता भी नहीं हूँ, पर वो ग्रुप फोटो थी, तो वो ग्रुप फोटो में उन्होंने फोटो डाली, तो उसमें ऑटोमेटिकली मेरे आ गया कि भाई इन्होंने आपकी फोटो अपलोड करी है। मतलब उसने पूरा रिकॉग्नाइज कर लिया अपना चेहरा वहरा और बता दिया कि आपकी फोटो यहाँ पे है। तो ये कितनी अच्छी चीज़ आज के डे टू डे यूज़ में होने लग गई है, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हो पा रही है। नेक्स्ट आता है डिजिटल असिस्टेंट्स। तो वो आजकल क्या है कि हर एक को रिप्लाई दे पाना पॉसिबल नहीं हो पाता था। वेबसाइट्स और जो चैट सेंटर्स जो रहते थे, तो कॉल सेंटर्स जो रहते थे, उसका बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं लेबर इंटेंसिव होते जा रहे थे। तो उसके लिए यहाँ पे AI आई है। AI ने क्या किया कि चैटबॉट्स बनाया। अब आजकल देखोगे आपके हर वेबसाइट में आजकल एक नया चैटबॉट पॉपअप होकर आ जाता है कि आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो यहाँ पे टाइप करो और वो अपने ही आंसर कर देता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि उसको प्री डिफाइंड सिखाया जाता है कि अगर हम जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसमें अगर ये ये वर्ड्स होंगे तो आपको ये रिप्लाई करना है, अगर ये ये वर्ड्स होंगे तो आपको ये रिप्लाई करना है। ऐसे करके चैटबॉट्स को सिखाया जाता है। और तो अगर जब हम उससे बात करना चालू करते हैं तो एकदम ऐसा लगता है कि हम सामने कोई बैठा हुआ है हमारे पास, लाइव हमारे साथ चैटिंग कर रहा है, जबकि वो मशीन रहती है। इतना यहाँ पे real type kind of chatbots बनने लग गए हैं। नेक्स्ट आता है रिपीटेटिव जॉब्स। तो रिपीटेटिव जॉब्स का यहाँ पे है कि जो सेम बार बार वही काम करना रहता है और मल्टीटास्किंग जो करना रहता है वो काम हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से करा सकते हैं, क्योंकि ह्यूमंस के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। और लास्टली ये है कि यहाँ पे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जो मशीन है, वो ब्रेक नहीं लेती है। ह्यूमंस अगर काम करेंगे तो ज़्यादा देर नहीं कर पाएंगे एक ही काम को कंटिन्यूसली, थोड़ी देर में ब्रेक मांगेंगे, और ये मशीन कोई ब्रेक ही नहीं मांगती है, दिन हो या रात हो पूरे टाइम वो काम करते रहेगी। जैसे कि इसका हमने एक एग्जांपल देखे थे कि स्टार्टिंग में जो कि था कि ट्रैफिक सिग्नल में जो एक कैमरा लगाए जा रहे हैं, तो अब जो ट्रैफिक पुलिस रहता था उसके लिए दिन और रात पूरा मॉनिटरिंग करना 100% एक्यूरेसी के साथ वो पॉसिबल नहीं हो पाता था, और वही जो कैमरा है वो कर पा रहा है, वो दिन हो या रात हो वो कैमरा पूरे टाइम मॉनिटरिंग कर रहा है।
तो ये हो गए इसके एडवांटेजेस। अब चलते हैं हम डिसएडवांटेजेस की तरफ। तो पहला तो बहुत बड़ा जो डिसएडवांटेजेस है वो है कॉस्ट। भाई ये इतना जो बड़ा मशीन बनाना है तो इसके लिए क्या है कि एक कॉम्प्लेक्स, एक तो मशीन भी कॉम्प्लेक्स लगेगी, उसके बाद जो इसको बनाने वाले जो प्रोग्रामर्स होंगे वो भी लगेंगे, उनकी भी कॉस्टिंग ज़्यादा आएगी, और कुछ भी रिपेयर मेंटेनेंस वगैरह भी इसका खर्चा बहुत आएगा। दूसरा होता है कि cannot replicate humans, no replicating humans. अब इसका क्या है कि मतलब कि राइट और रॉन्ग का जो डिसीजन है वो मशीन को खुद से नहीं पता है, जो उसको कोडिंग करी हुई है वो चल रहा है। इसको हमने एक मूवी देखी होगी, रोबोट्स जो मूवी थी उसमें चिट्टी था। तो चिट्टी एक बार क्या होता है कि जलते हुए एक आग लग जाती है बिल्डिंग में और रोबोट्स उसको बचाने जाता है बिल्डिंग से, और वहां पे होता है कि कई लोगों को वो बचा लेता है, पर एक लेडी रहती है, वो लेडी मतलब उस कंडीशन में नहीं रहती कि पब्लिक के सामने आ पाए, तो और वो उसको पब्लिक के सामने ले आता है, भले उसकी जान वो बचाता है पर वो इतनी एम्बेरस हो जाती है कि वो वहीं पे जाके सुसाइड कर लेती है। तो वो होता यह है कि जो रोबोट्स है उसके पास वो लॉजिकल पावर नहीं आ पाया है, हम ऐसा कुछ टेक्निक नहीं बना पाए हैं जिससे कि वो ह्यूमंस के तरीके से सोच पाए कि भाई उसमें क्या सही है क्या गलत है, उसका डिसीजन वो ले पाए। उसके लिए तो वो टास्क था कि भाई जान बचाना सबसे इंपॉर्टेंट काम है, बट किस कंडीशन में जान बचाना वो उसको नहीं पता था। तो वो क्या है कि ह्यूमंस ही वहां पे सोच सकते हैं, तो ये यहाँ पे डिसएडवांटेजेस हो सकते हैं। उसके बाद आता है तीसरा, नो इंप्रूवमेंट विथ एक्सपीरियंस। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, नो इंप्रूवमेंट विथ एक्सपीरियंस। देखिए कई बार क्या होता है कि अगर मान लो ऐसा डिज़ाइन किया हुआ है, फेस रिकॉग्निशन का सिस्टम लगा हुआ है हमारे ऑफिस के बाहर, तो हमारे फेस देख के बाद ही हमें एंट्री देता है। और हुआ ये कि उस समय हमारा कुछ एक्सीडेंट हो गया और हमारे फेस में कुछ डैमेज हो गया, तो वो फेस रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पा रहा है, तो हमें अंदर ही घुसने नहीं दे रहा है। तो ये होता है कि एक्सपीरियंस जो है वो ह्यूमंस का, वो उसके में वैसा एक्सपीरियंस नहीं आ सकता मशीन में कि जैसे ह्यूमन जो अगर देख के एंट्री दे रहा था और वो समझ जाएगा ह्यूमन कि अरे भाई इसके लग गई है इसलिए इसका चेहरा वैसा दिख रहा है, बाकी है वही बंदा, तो इसको जान देते हैं अंदर। ये ह्यूमन होता तो समझ जाता, पर मशीन नहीं समझेगी। तो एक ऐड आता था, उस ऐड में इसी तरीके का एक घर में जैसे एंट्री लेने से पहले उसका वही वॉइस रिकॉग्निशन रहता था, ओपन the door. और होता ये था कि वो डेंटिस्ट के पास से आता था, वो बोल नहीं पा रहा था, तो वो बोल नहीं पा रहा था, उसकी आवाज़ जो है वो एकदम अजीब सी आ रही थी। तो वो जो यहाँ पे देखो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको समझ नहीं पाया और कि ये वही बंदा है, और उसको घुसने ही नहीं दे रहा था अपने ही घर पे। तो अब देखिए यहाँ पे कौन सा स्पीच रिकॉग्निशन काम आया कि वॉइस रिकॉग्निशन काम आ रहा है यहाँ पे। अभी पुराना याद करिए जो मैंने आपको बताया था दोनों का डिफरेंस। तो देखिए यहाँ पे वॉइस रिकॉग्निशन का यूज़ किया जा रहा है। वॉइस जो है उसने रिकॉग्नाइज कर लिया था और वो उसको लगा कि अरे ये तो वो है ही नहीं, तो उसको वो ऊपर डोर ही नहीं ओपन हो रहा था, वो उसको अंदर घुसने नहीं दे रहा था। तो डेंटिस्ट के पास जाना इसको भारी पड़ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ करना भी भारी पड़ गया। तो ये होते हैं कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं कुछ टेक्नोलॉजी के साथ। अब नेक्स्ट आता है नो ओरिजिनल क्रिएटिविटी। उसकी खुद का कोई क्रिएटिविटी नहीं है, मशीन अपने हिसाब से कुछ अपना दिमाग नहीं लगाएगी, जो उसको काम मिला है उसके हिसाब से ही चलेगी।
तो यहाँ पे ह्यूमंस जो है वो आउट परफॉर्म ही करेंगे हमेशा, कभी भी ऐसी कोई मशीन नहीं बनाई जा पाएगी जो क्रिएटिविटी दिखा पाए। और लास्ट आता है वो है अनएम्प्लॉयमेंट का। अरे भाई सारे काम अगर मशीन से करवा लोगे तो हम क्या करेंगे? अब वही है, हमें अपग्रेड होना पड़ेगा, हमें ऐसे काम करने पड़ेंगे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी अच्छे हो, जिसमें क्रिएटिविटी इन्वॉल्व हो। तो क्रिएटिविटी का तो वो थोड़ा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं कर पाएगा, तो वहाँ पे हम आउट परफॉर्म कर पाएंगे। अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि फाइनेंस में किस तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया जाता है। तो पहला इसमें आता है पैटर्न रिकॉग्निशन इन बैंकिंग। तो बैंकिंग में बहुत सारे नंबर ऑफ वेरिएबल्स रहते हैं जिस पे डिपेंड करता है कि ट्रांजैक्शंस जो हो रहे हैं वो सस्पिशियस है कि नहीं, वो आइडेंटिफाई करना। तो जैसे कि अगर मान लो कस्टमर का कोई सैलरी बैंक अकाउंट है, तो सैलरी अकाउंट है और उसमें कोई अदर देन सैलरी क्रेडिट कोई दूसरे क्रेडिट्स आ रहे हैं, तो यहाँ पे सस्पिशन क्रिएट होगा। और उसके बाद अगर कैश और नॉन कैश ट्रांजैक्शन का जो रेशियो है वो बहुत ज़्यादा अनफेवरेबल आ रहा है, जैसे अचानक पहले क्या होता था कि वो नॉर्मली ट्रांजैक्शन जो UPI, NEFT, RTGS से करते था, जो अकाउंट्स में वैसे टाइप के ट्रांजैक्शन दिख रहे थे, और अचानक से एकदम से ज़्यादा कैश डिपॉजिट और कैश विड्रॉल दिखने लग गए, तो यहाँ पे कुछ सस्पिशन क्रिएट होता है। फिर अगर हम देखें कि एक दूसरे रिलेटेड अकाउंट्स जो है उसमें एक दूसरे अकाउंट्स में ट्रांसफर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं फ्रिक्वेंटली, तो वो यहाँ सस्पिशन होता है। डिपॉजिट्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, विड्रॉल्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, अनयूजुअल, मेरा बोलने का मतलब ज़्यादा का मतलब है अनयूजुअल, डिपॉजिट्स बहुत अनयूजुअली बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, विड्रॉल्स हो रहे हैं, और जो नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन पे भी डिपेंड करता है और अमाउंट पे। जैसे छोटे छोटे अगर 500-500 रुपये का बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो रहा है, 500-500 रुपये बहुत ज़्यादा विड्रॉल हो रहा है, वो भी एक सस्पिशन क्रिएट करेगा। और अमाउंट अचानक से 50 लाख का डिपॉजिट हो गया, तो वो भी एक यहाँ पे सस्पिशन क्रिएट करेगा। तो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करता है कि कस्टमर्स के प्रोफाइल को पूरा समझता है कि वो किस टाइप का कस्टमर्स है, कितना क्या कमाता है, कितना खर्च करता है, और अगर वो कुछ अनयूजुअल देखता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो कुछ अनयूजुअल पकड़ पाता है कि इसके जो ट्रांजेक्शन है इसमें अचानक से इतना अमाउंट कैसे आ गया, तो वो यहाँ पे उसको सस्पिशन क्रिएट करता है। रेड फ्लैग भी हमने एक पढ़ा था, रेड फ्लैग जो है रहता है कि वो यहाँ से निकल के आया है वर्ड, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से फाइंड किया जा रहा है। तो ये बैंकिंग ऐप्स वगैरह में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि वहाँ पे क्या रहता है कि एकदम फास्ट काम चाहिए रहता है और एक्यूरेट काम चाहिए रहता है, तो इसलिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ली जा रही है। बॉरोवर्स वगैरह जो है वो उनको आइडेंटिफाई करने को, उनका असेसमेंट करने के लिए, जैसे एक क्रेडिट स्कोर जो होता है तो उसको भी आप सोच के देखिए, क्रेडिट स्कोर में इतनी सारी जानकारी आती है, वो सबको मर्ज कर लेता है, इकट्ठा कर लेता है और उसके बाद वो एक स्कोर डिसाइड करता है। तो वो भी एक प्रकार का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही है जो ये असेस कर पा रहा है कि सामने वाला पे कर पाएगा कि नहीं लोन। तो पहले तो जो ट्रेडिशनली ये क्रेडिट स्कोर यूज़ किया जाता था वहाँ पे थोड़ी बहुत चीज़ों को कंसिडर किया जाता था, पर जो आजकल का जो नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू जो क्रेडिट स्कोरिंग की जा रही है बैंकों में, तो उसमें बहुत सारी जो रिस्क फैक्टर्स है, रिस्क असेसमेंट्स है, वो सारा चीज़ भी उसमें इनकॉर्पोरेट कर दिया गया है और काफ़ी जो एक्सटेंसिव जो क्रेडिट हिस्ट्री रहती है वो उसमें देखी जाती है। तो ये थे जो कुछ यूज़ केसेस जो फाइनेंस में हमने देखे बैंकिंग के लिए।
और अगर हम देखें कि कहाँ ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ हो रहा है, तो फाइनेंस में अगर और कहाँ यूज़ हो रहा है बैंकिंग के अलावा, तो है टैक्स कैलकुलेशंस वगैरह में क्लियर टैक्स जैसी जो सर्विसेज आ गई है वो ऑटोमेटिकली जीएसटी के सारे डाटाज वगैरह को रिकॉग्नाइज कर ले रहे हैं, पूरा जो मिसमैचिंग है वो सब दे दे रहे हैं। तो काफ़ी सारा जो कंप्यू ऑफिस है, कंप्यू ऑफिस में भी काफ़ी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया गया है ताकि वो सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई कर सके, जो 2A और 2B के मिसमैचेस है वो सारे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर सके। वैसे ये अगर हम देखें तो वॉल जो ट्रेडिंग्स वगैरह है, तो ट्रेडिंग्स वगैरह में भी बहुत ज़्यादा एल्गो ट्रेडिंग्स के जो सिस्टम है वो आ गए हैं। अभी अचानक से क्या हुआ, जीरोधा में मैंने एक ऑप्शन देखा, क्यूको करके एक है, जो क्यूको करके एक सर्विसेज स्टार्ट हुई थी। तो उन लोग क्या कर रहे हैं कि ऑटोमेटिकली पूरा जो कैपिटल गेन और जो short term long term capital gain के कैलकुलेशंस है ऑटोमेटिकली पूरे ट्रांजैक्शंस को फैच कर ले रहे हैं जीरोधा से, और वहीं की वहीं आपको निकाल के दे दे रहे हैं आपका टैक्स कितना है और जो पे ऑफ कर दे रहे हैं। वहीं से अब रिटर्न भरने का भी ऑप्शन आ गया है। तो आजकल देखो हमें अब है ना पूरा अपना मोड जो बदलना पड़ेगा। अभी जो हम ट्रेडिशनल प्रैक्टिस कर रहे हैं, हमारे पास आता है बंदा अपना स्टेटमेंट लेके आओ बोलते हैं, फिर वो बड़ी मुश्किल से स्टेटमेंट को डाउनलोड करके लाता है जीरोधा और जो अपने अपस्टॉक अपने जो ब्रोकर्स है उसके थ्रू, और फिर हम उसको पूरी अकाउंटिंग करवाते हैं, फिर उसका रिटर्न, मतलब बहुत जो कम्बरसम प्रोसेस चल रहा है अभी तक। फिर उसको या तो एक्सेल से हम इंपोर्ट करते हैं हमारे सिस्टम पे कंप्यूटर ऑफिस वगैरह में, फिर उसका रिटर्न फाइल करते हैं, उसमें टैक्स पटाते हैं। तो ये जो इतना कम्बरसम प्रोसेस है वो आजकल ऐसा हो जाएगा जी आई गया है जीरोधा में तो आई गया कि डायरेक्टली वहीं से कर लो, तो वहीं से वो करने लग जाएंगे, आगे चल के सारा कुछ काम फिर ऑनलाइन ही करने लग जाएंगे। तो हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्शन लेना पड़ेगा। यहाँ पे हमें कोई ऐसा कोई सॉफ्टवेयर या डेवलप करने पड़ेंगे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हम भी ये सारे काम कर सकें, तभी हम यहाँ पे कॉम्पिटिटिव जो है वो फील कर पाएंगे और सामने को टक्कर दे पाएंगे। वरना ये सारे तो हमारे पूरे जो बिजनेसेस है वो उसको ले लेंगे जो इस टाइप के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके लॉन्च करते जा रहे हैं। वही एल्गो ट्रेडिंग वगैरह भी हमने देखा, एल्गो ट्रेडिंग के लिए भी यहाँ पे ट्रेड ट्रॉन करके आता है, ट्रेड ट्रॉन आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, उसमें आप एल्गोरिदम बना सकते हैं। ऐसे बहुत सारे एल्गोस्मिथ है, बहुत सारे जो है अलग अलग एल्गो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स भी आ गए हैं। वहाँ पे आप अपना पूरा प्रोग्राम लिख लीजिए और एकदम ईजी है, ऐसा कोई पाइथन यूज़ भी नहीं करना पड़ता, डायरेक्टली आप उसमें जो भी इंडिकेटर्स वगैरह आपको समझ में आना चाहिए अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो, और उसमें आप इंडिकेटर्स वगैरह का जो भी आप चूज़ करना चाहते हैं, RSI, MACD की ये इसके ऊपर रहे तो हम स्टॉक खरीद लें, ये इसके नीचे जाए तो स्टॉक बेच दें, तो वो सब वहाँ पे आप पुट कर सकते हैं, वो ऑटोमेटिकली वो करता रहेगा। नेक्स्ट है JP Morgan के। अब देखिए JP Morgan ने क्या किया, जितने भी लीगल डॉक्यूमेंट्स थे वो सबको, पहले क्या होता था उसको बना पाना बहुत मुश्किल होता था, एक एक को स्टडी करना बहुत मुश्किल होता था, एक एक डॉक्यूमेंट्स को, और सबको उसने कंप्यूटराइज करवा दिया। कंप्यूटराइज कराने से ये हुआ कि ऑटोमेटिकली वो पूरी जो भी है जो लीगल डॉक्यूमेंट्स है उसको वो कंप्यूटर पूरा पढ़ ले रहा है, समझ ले रहा है और इंटरप्रेट करके जो हमें चाहिए वो दे दे रहा है। तो ये बहुत ही एक काम का जो एक फंक्शन है जो यहाँ पे यूज़ किया गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। फिर आता है वेल्स फार्गो। वेल्स फार्गो ने क्या किया कि आर्टिफिशियल ड्रिवन चैटबॉट का यूज़ किया फेसबुक मैसेंजर प्लेटफॉर्म की मदद से, जिसके थ्रू वो असिस्टेंस दे पा रहा है पासवर्ड, अकाउंट्स और इसके रिलेटेड।
नेक्स्ट आता है प्लांटेशन। आजकल प्लांटेशन में भी drone based artificial intelligence use किया जा रहा है। ड्रोन बेस्ड मतलब क्या होता है कि वो किस प्लांट को कैसा, वो प्लांट को कि पहले फोटो लेगा, वीडियो लेगा, उससे वो डिसाइड कर लेगा कि अरे इस प्लांट को क्या किस किस फर्टिलाइजर और किस केमिकल की जरूरत है। वो उस हिसाब से उस पर उतना ही जितना उसका रिक्वायरमेंट होगी उतना ही उसको जो फर्टिलाइजर है वो प्रोवाइड करेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे प्लांटेशन किए जा रहे हैं। और जैसे सीड पॉट्स वगैरह भी लगाना है, जैसे जंगल में जा पाना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, ऐसी ऐसी जगह पे जहाँ पे प्लांट लगाना है हमें, तो वो ड्रोन्स की मदद से भेजा जा रहा है और वहाँ पे वो सीड पॉट्स को छोड़ दिया जा रहा है ताकि वो टारगेटेड लोकेशन पे ही प्लांट लगे। इस तरीके से भी प्लांटेशन का काम किया जा रहा है। तो अब इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ऑडिट में क्या इंपैक्ट आएगा वो हम देखते हैं। तो अब क्या है कि हमें रिस्क असेसमेंट जो हम करते थे, जो रिस्क बेस्ड ऑडिट प्लान बनाना है, उसमें हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करना चाहिए। अब वैसी टेक्नोलॉजी हमें सीखनी पड़ेगी, डेवलप करनी पड़ेगी, ताकि हम ये सारी जो चीज़ें हैं उसमें हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ कर पाए। ये जो था पहला इंपैक्ट जो कि हमने बताया कि हमारे ऑडिट प्लान में रिस्क असेसमेंट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करना पड़ेगा। अगर हम देखिए, अगर ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन में हम जा रहे हैं जहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से कोई डेवलप किया जा रहा है, तो वहाँ पे हम कैसे ऑडिट करेंगे? तो वहाँ पे क्या रहता है कि स्टार्टिंग फेज से ही हमें ऑडिट करना पड़ेगा, जो जहाँ से वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम चालू हो रहा है प्लानिंग से ही, तो वहाँ से हमें उसका जो भी है प्रोसेस है, AI process, policies, procedures, वहाँ से हमें ऑडिट करना चालू करना पड़ेगा। पर यहाँ पे ये बात का ध्यान रखना है कि वो सारी चीज़ों के लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे, वो पॉलिसीज प्रोसीजर्स जो है वो कंपनी डिसाइड करेगी, हम सिर्फ उसका ऑडिट करेंगे कि वो सही तरीके से है कि नहीं, हमारा जो इंडिपेंडेंस है वो बना रहना चाहिए। उसके बाद आता है कि हम और क्या ऑडिट करेंगे, तो भाई वो जो एल्गोरिदम बना रहे हैं, जो कंपनी वाले कोई एल्गोरिदम बना रहे हैं, तो उसकी क्या रिलायबिलिटी है, किस तरीके से डाटा को यूज़ कर रहे हैं, वो प्राइवेसी मेंटेन कर पा रहे हैं कि नहीं, तो ये सारे जो सिक्योरिटी नॉर्म्स रहते हैं वो सारे के पीछे भी हमारा ऑडिट हो सकता है। फिर AI की मदद से क्या है कि रिस्क मैनेजमेंट, कंट्रोल और गवर्नेंस प्रोसेस की इफेक्टिवनेस को बढ़ाया जा सकता है। फिर ये फ्रॉड इन्वेस्टिगेटर भी यूज़ कर सकता है। तो पहले क्या होता था, फ्रॉड वगैरह डिसाइड करने के लिए हम एक्सेल में डाटा को लेते थे और वहाँ पे स्टैटिस्टिकल डाटा एनालिसिस वगैरह लगाते थे, कुछ कुछ फॉर्मूला लगाते थे, फिर हमें कुछ सेट ऑफ सैंपल्स मिलते थे, फिर उस सैंपल्स का हम ऑडिट करते थे। तो ये क्या होता था, एक प्रकार से पैसिवली हम फ्रॉड को डिटेक्ट कर रहे थे, एक्टिवली नहीं कर पा रहे थे। पैसिवली मतलब बाद में हम इसको अलग से करते थे। अब एक्टिवली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हम एक्टिवली फ्रॉड को डिटेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि वो रियल टाइम बेसिस पे यहाँ पे स्पीडली प्रोसेस कर लेगा सारे ट्रांजेक्शन वगैरह को और फट से वो फ्रॉड को डिटेक्ट कर लेगा। तो ये यहाँ पे फर्क आ गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। तो जैसे कि मैंने बताया फ्रॉड इन्वेस्टिगेटर अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज कर सकता है। तो अब हम कुछ सिनेरियोज देख लेते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक्स कैसे हम यूज करें फ्रॉड मैनेजमेंट के लिए। तो इसमें आता है पहला डाटा माइनिंग। डाटा माइनिंग का मतलब हो गया कि हम कुछ एक पैटर्न्स आइडेंटिफाई करें लार्ज डाटा सेट से। इसके लिए हम जैसे जो टेक्निक्स का हम सीखे थे, हम क्लासिफिकेशन, क्लस्टरिंग करना, सेगमेंटिंग करना, तो ये सारा जो टेक्निक्स है वो यूज़ की जा सकती है उन डाटा पे। और एक ऑटोमेटिक एसोसिएशंस डिटरमाइन कर कर दिया जा सकता है कुछ डाटा या उस ट्रांजेक्शन्स के लिए। तो इस तरीके से डाटा माइनिंग की मदद ली जा सकती है। सेकंड आता है एक्सपर्ट सिस्टम्स बनाए जा सकते हैं। एक्सपर्ट सिस्टम्स मतलब जितने भी जैसे क्वेरीज रहते हैं जो हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता इतने सारी चीज़ों का स्टडी कर पाना डाटा के लिए, वो यहाँ पे हम एक्सपर्ट सिस्टम्स की मदद से कर सकते हैं। नेक्स्ट है हम Machine Learning और पैटर्न रिकॉग्निशन का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि Machine Learning ये मेनली यूज़ किया जाता है कि जैसे कस्टमर प्रोफाइलिंग करना है, तो कस्टमर प्रोफाइलिंग के लिए उसका पैटर्न, उसका पास्ट हिस्ट्री, वो सब के हिसाब से हमें क्या है प्रेडिक्शन करना है कि ये किस तरीके के ट्रांजेक्शन्स करेगा। तो ये प्रेडिक्शंस वगैरह उसके लिए हम यहाँ पे Machine Learning और पैटर्न रिकॉग्निशन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है Neural Network. तो न्यूरल नेटवर्क्स मतलब यहाँ पे वही उसके जो ट्रांजेक्शन्स जैसे जैसे हमेशा तो सेम ट्रांजेक्शन्स चलेंगे नहीं, एक कस्टमर्स के ट्रांजेक्शन्स बदलते रहते हैं, नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन्स थोड़े थोड़े चेंज होते रहते हैं, तो उस हिसाब से वो सिस्टम को अडॉप्ट भी करना पड़ेगा, जिसके लिए न्यूरल नेटवर्क्स की मदद ली जा रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा खत्म होता है ये जो ऑडिट में क्या इंपैक्ट आया है। तो ऑडिट के इंपैक्ट में हमने देखा मेजर इंपैक्ट तो फ्रॉड इन्वेस्टिगेटर्स को आ रहा है फ्रॉड मैनेजमेंट में, जिसमें हम क्या क्या टेक्निक्स यूज की जाती है, जैसे कि data mining, expert system, machine learning, neural networks, ये सारे एग्जांपल्स हमने देखे किस तरीके से फ्रॉड मैनेजमेंट पे इसको यूज किया जा रहा है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक आती है रिस्क एंड चैलेंजेस। तो इसमें क्या क्या रिस्क होते हैं। तो पहला रिस्क है AI is unsustainable. अब अनसस्टेनेबल कैसे हो गया भाई, AI environment को नुकसान कैसे पहुंचा रहा है? थोड़ा सा सोचना पड़ेगा इसके लिए किस तरीके से एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो देखिए इसका आपको थोड़ा सा टेक्निकली जाना पड़ेगा। अब इस AI को चलाने के लिए बहुत बड़े बड़े प्रोसेसर्स की मदद चाहिए, और ये जो प्रोसेसर है इसमें एक मटेरियल यूज होता है सेलेनियम। सेलेनियम नाम से मटेरियल है। तो ये क्या करता है कि ये अभी बहुत ज़्यादा इसकी माइनिंग चल रही है इस प्रोसेसर को बनाने के लिए, तो इसके कारण जो एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है, तो ये इसलिए अनसस्टेनेबल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। दूसरा लेसर जॉब्स। लेसर जॉब्स जो रूटीन और रिपीटेबल टास्क वाले जो मशीन जो कर ले रहे हैं आजकल, जो ह्यूमंस करते थे वो अब मशीन करने लग गए हैं। और तीसरा है अ थ्रेट टू ह्यूमैनिटी। अब ह्यूमैनिटी को कैसे खतरा है? कुछ टर्मिनेटर्स और उस काइंड ऑफ आप मूवीज अगर देखे होंगे जिसमें कि साईफाई मूवीज रहती है, जिसमें कि ऐसा कोई मशीन बन जाता है जो ह्यूमंस को ही ख़त्म करने की कोशिश करने लग जाते हैं। तो ऐसा भी कभी आगे चल के आगे ज़माने में कुछ हो सकता है, क्योंकि आज की डेट में कुछ भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। ये भी क्या पता आगे चल के ऐसा कोई टेक्नोलॉजी आए जिससे कि ह्यूमन को खतरा हो जाए। जैसे अभी कोरोना से खतरा हो गया अचानक से कि कोई एक वायरस बना डाले किसी ने, तो ऐसी कुछ और भी बन सकता है, मशीन भी बन सकती है जिससे खतरा हो जाए। तो ये थे यहाँ पे कुछ रिस्क। अब चैलेंजेस क्या क्या फेस करने पड़ रहे हैं हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। तो इसमें पहला चैलेंज जो है कि हमें और ज़्यादा फास्ट प्रोसेसर की ज़रूरत है, क्योंकि हमें बहुत जो Deep learning टेक्निक्स वगैरह यूज़ करते हैं उसमें बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग चलती है, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस होते हैं जिनको वो बहुत ही फास्ट तरीके से करना रहता है। दूसरा चैलेंज है कि ज़्यादा लोग इसको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। अब सपोर्ट नहीं कर रहे क्योंकि उतना ज़्यादा लोगों को यूज़ दिख नहीं पा रहा है। अब क्योंकि ये टेक्नोलॉजी भी वैसे भी समझने में थोड़ा मुश्किल है और थोड़ा टेक्निकल हो जाता है, तो आसानी से इसका यूज़ नहीं दिख पा रहा है लोगों को।
तो ये एक दिक्कत है, जो चैलेंज है जो फेस करना पड़ेगा। दूसरा है ट्रस्ट क्रिएट कर पाना कि भाई अब इसमें क्या होता है कि इतना Neural Network इतने अंदर अंदर टेक्निक यूज़ करी जाती है कि आंसर कैसे आया ये समझ में ही नहीं आता। तो आंसर कैसे आया ये समझना लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, तो उसके कारण इन लोग इस पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद है कि वन ट्रैक माइंड्स, जैसे लोग जितना माइंड में सोच के जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना रहे हैं, हो ये रहा है कि उससे ज़्यादा ये काम आ सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। पर इसमें दिक्कत ये है कि जैसा हम ट्रेन करेंगे वैसा ये काम करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो अगर वो ट्रेनिंग जो है वो गलत देवा गई तो वो काम भी गलत करेगा, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसके बाद है प्रोबेबिलिटी। देखो कई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कई चीज़ें प्रोबेबिलिटी पर डिपेंड होती है। अगर देखो सिंपल सा अगर टास्क देखो, जो फेस रिकॉग्निशन भी हो रहा है अपने जैसे मोबाइल में उसने रिकॉग्नाइज कर लिया कि ये भाई रजत है, ये रजत है, तो इसने रजत को कैसे आइडेंटिफाई किया? उसने क्या किया कि हर एक फीचर्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करी कि अभी ये जो फोटो दिख रही है और जो जिसको उसको जो अपने जो एल्गोरिदम जो डाटा है उससे जो मैच करना है, तो उससे कितना प्रोबेबिलिटी है कि ये कितना मैच कर रहा है। तो कई बार ये होता है कि 80% भी अगर मैच कर रहा है उसको अगर पता चलता है तो वो मान लेता है हाँ ये रजत ही है। अगर वैसी सेटिंग्स रहती है, आपके मोबाइल में भी एक सेटिंग होगी, आप चेक करिएगा कि जहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी फिक्स करने का रहेगा कि फेस रिकॉग्निशन में प्रोबेबिलिटी कितनी रहनी चाहिए। अगर आपके मोबाइल में वो फीचर होगा तो आप चेक करिए एक बार कि कितनी प्रोबेबिलिटी के साथ आप वो देखना चाहते हैं, तो ये रिकॉग्नाइज कर लें। तो कई बार हम 50% रखते हैं, 60% रखते हैं कि हमें देखते साथ वो दूर से भी देखे, वो मोबाइल को ऐसे दूर से अगर हम ऑन कर रहे हैं और वो तुरंत हमें देख के फट से अनलॉक हो जाए, वो अंधेरे में भी देख के अनलॉक हो जाए, तो उसके लिए क्या प्रोबेबिलिटी का रेशो हमें कम करना पड़ता है। तो ये जो दिक्कतें हैं ये भी एक चैलेंज है कि प्रोबेबिलिटी जो है वो लोगों को समझ नहीं आ रही, कितना ऑर्गेनाइजेशन लोगों को समझ नहीं आ रही कि क्या प्रोबेबिलिटी के बेसिस में हम काम करें। उसके बाद है डाटा प्राइवेसी और सिक्योरिटी। तो ये तो अब क्योंकि अब बहुत ज़्यादा डाटा चाहिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सिखाने के लिए, और डाटा क्या है कि बहुत ही आजकल सेंसिटिव हो गया है और पर्सनल नेचर का अगर डाटा है तो वहाँ पे बहुत सारे जो नियम कानून है वो आ जाते हैं, जिसके कारण वो एक बहुत बड़ा चैलेंज बन रहा है। क्योंकि बहुत सारे एक्ट्स हैं इंडिया में, जैसे कि है the personal data protection bill है, वैसे ही अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग एक्ट्स है, जिसके कारण यहाँ पे ये जो डाटा इकट्ठा करना है उसकी एक दिक्कत आ रही है। उसके बाद है एल्गोरिदम बायस। मतलब अब अगर एल्गोरिदम में किसी ने कुछ ऐसा प्रोग्राम कर दिया जैसे कि कुछ गलत जानकारी दूसरे के पास पहुंच जा रही है, जैसे कि अगर किसने किसको बेल मिल रही है, किसको लोन मिल रहा है, किसको किसने लोन बेल दिलवाया है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो कुछ अनएथिकल और अनफेयर प्रैक्टिसेस में भी यूज़ की जा सकती है। तो इसके लिए क्या है कि एक कंसेप्ट आता है बैड डाटा का। बैड डाटा का मतलब होता है कि जो कि एथनिक और कम्युनल और जेंडर या रेशियल बेसिस में काम करे, तो अगर इस तरीके से करेगा तो वो एक बैड डाटा कहलाएगा। तो इसका यहाँ पे एल्गोरिदम में इसको ध्यान में रख पाना वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसके बाद है डाटा स्कैरसिटी। अब भाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को तो देखें कि बहुत ज़्यादा डाटा की ज़रूरत होती है सीखने के लिए, तो वो डाटा की जो है वो कमी हो जा रही है सीखने के लिए, तो वो यहाँ पे एक दिक्कत आ रही है। क्योंकि कई बार क्या होता है, अब जैसे गूगल मान लो फेसबुक को डाटा इकट्ठा कर चाहिए तभी वो रिकॉग्नाइज कर पाएगा उसके पैटर्न्स होगा, तभी वो ऐड दिखा पाएगा, और हमने अपने डाटा सेटिंग्स में से उसको ऑफ कर दिया कि हमारा जो डाटा है वो उसको ना दिखे, तो वो फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम ही नहीं कर पाएगा उसका, तो ये एक दिक्कत आ जा रही है। नेक्स्ट आता है गवर्नेंस एंड कंट्रोल्स। तो AI का गवर्नेंस में क्या किस तरीके से यूज़ किया जाता है, जैसे हमें कुछ कोई भी एक्टिविटीज़ है तो उसको हमें मॉनिटर करना है, डायरेक्ट करना है, मैनेज करना है, मॉनिटर करना है, तो उसके लिए कुछ जो स्ट्रक्चर, प्रोसेस और प्रोसीजर्स लगाए जाते हैं उसमें हम AI का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लो अटेंडेंस वगैरह सिस्टम है तो उसमें जीपीएस से लोकेशन से डिटेक्ट हो रहा है, तो वो उसे गवर्नेंस किया जा रहा है, हर चीज़ को मॉनिटर किया जा रहा है, तो वो वैसे ही उस तरीके की जो टेक्निक्स है यूज़ करी जा सकती है और कंट्रोल्स जो है वो लगाए जा सकते हैं। लास्ट आता है प्रोफेशनल क्या अपॉर्चुनिटीज है। भाई आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो पूरा सीख लिए, क्या है सब कुछ उसका समझ लिए, तो अब भाई हमारे सीए लोग के लिए क्यों सिखाया जा रहा है? तो सीए लोग के लिए देखिए बहुत ज़रूरी है ऑटोमेशन मोड में जाना, अपने जो टाइम कंज्यूमिंग जो टास्क है उसको पूरा भूलना पड़ेगा और इस मोड में आना पड़ेगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मोड में, और हमें उस तरीके से काम करने पड़ेंगे। उसके बाद हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड में भी काफ़ी कुछ काम कर सकते हैं, जैसे कि एल्गोरिदम डेवलप करना है। एल्गोरिदम डेवलप करने में कैसे कि फाइनेंस और ऑडिट से रिलेटेड कुछ पैटर्न रिकॉग्निशन करना है तो उसके लिए एल्गोरिदम बना रहे हैं हम, तो उसमें हम काम कर सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्रामर्स के साथ मिलकर काम कर सकते हैं कि उनके जो फंक्शनल आइडियाज है उसको कैसे रियलिटी में बदला जा सकता है। फिर हम देखेंगे आगे चल के ऐसा जमाना आएगा जहाँ पे जितने भी बिजनेस ट्रांजेक्शन है वो न्यूरल नेटवर्क्स के तरह काम करेंगे, वो खुद ही सारे पैटर्न्स बिहेवियर समझेंगे, ये पैसा किस लिए दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है, और रियल टाइम अगर कुछ सस्पिशन लगता है तो वो अलर्ट्स वहाँ पे सेंड करेंगे। तो ये जो टेक्नोलॉजी है ये पूरे सीए के स्कोप को ही बदल के रख देगी। मतलब जितना हमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट का नॉलेज होना ज़्यादा ज़रूरी होता है, जैसे सीएफओ है कोई अगर कंपनी का, तो उसको जितना फाइनेंशियल मैनेजमेंट की नॉलेज ज़रूरी है उतना ही टेक्नोलॉजी की भी नॉलेज होनी चाहिए। अगर टेक्नोलॉजी का नॉलेज नहीं है तो वो आगे चल के ज़माने में टिक नहीं पाएगा, उसको क्या है डिजिटल एरा में अपना सस्टेनेबिलिटी और ग्रोथ मेंटेन करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे खत्म होता है हमारा चैप्टर 1 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। इसको मैंने बहुत ही लेमैन लैंग्वेज में समझाने की आप लोगों को कोशिश करी है और सारे जो टेक्निकल कंसेप्ट है उसको एकदम ईजी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके आपके पास रखा है मैंने सारी बातों को। तो उम्मीद है आप लोगों को ये पूरा समझ में आ गया होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत टेक्निकलिटीज इसमें इन्वॉल्व थी। तो आपको क्या है, अगर एक बार में नहीं हो रहा है कंप्लीट तो आप इसको एक बार और देखिए लेक्चर्स को, तो एक दो बार आप देखेंगे तो आपको एकदम ईजिली समझ में आ जाएगा। सब कुछ याद करना भी देखिए उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना समझना है, वो भी मैंने आपको रिपीट कर रहा हूँ, इसलिए आप ये सारे जितने भी नाम इस चैप्टर में यूज हुए हैं सब आपको याद रहने चाहिए। तो ये, और ये रियल लाइफ में भी आप देख ही रहे हैं कितने काम का चैप्टर है। हर एक कंसेप्ट आपको यहाँ पे ऐसे लगेंगे कि ये भाई हम जो बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, इसको तो हमें सीखना चाहिए।
तो ये इसीलिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का चैप्टर मेरा भी one of the most favourite chapter रहा है और ये बहुत फेवरेट फील्ड रही है जिसमें कि मैं भी काफ़ी कुछ एक्सप्लोर कर रहा हूँ अभी। तो इसलिए अगर आप इसमें मैं बोल रहा हूँ कि आप रियल लाइफ में भी इसमें थोड़ा बहुत इसको यूज़ करना चालू करें और चीज़ों को खोजना चालू करें कि कहाँ कहाँ आप इसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो आप यूज़ कर रहे हैं ऑलरेडी डेली लाइफ में। आप नोट करिए और अराउंड कम से कम 10, 15 से 20 ऐसे यूज़ लिखिए कॉपी में कि जहाँ पे आप यूज़ कर रहे हैं ये सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, और मुझे व्हाट्सएप करिए तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि आपको क्या इसमें समझ में आ रहा है और आप मुझसे भी कनेक्ट हो पाएंगे इस तरीके से। तो इसके साथ ही मैं ख़त्म करता हूँ ये वाला chapter. Thank you so much. और इसमें कुछ भी क्वेरीज वगैरह हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं।